आप लोग का आपके अपने चैनल SM वाला में आप सभी का स्वागत है। आज हम Calender का टाइप नौ लेकर आ रहे हैं आप लोगों के सामने। और जो विद्यार्थी टाइप नौ देखेंगे उससे पहले आप type one, type two, type three, type four देखेंगे तभी आपको टाइप नाइन समझ में आएगा, नहीं तो टाइप नाइन आपको समझ में आने वाला नहीं है। क्योंकि जब तक आप बेस नहीं पढ़ेंगे ना तब तक आप आगे समझ में नहीं आएगा। इसलिए आपसे आग्रह है कि अगर टाइप नाइन आप देख रहे हैं तो इससे पहले आप कृपया करके type one, type two, type three, type four आप देखने का कोशिश करें, उसके बाद ही टाइप नाइन आपको समझ में आएगा। आगे जहां तक बात रही कि ये जो Calender है इसको हम पूरे जीरो लेवल से लेकर के पूरे सीजीएल के लेवल तक, पूरे हाई लेवल तक पढ़ाए Calender के बारे में पूरे, जो आपके exam के दृष्टिकोण से exam में क्वेश्चन पूछता हो, ऐसा नहीं कि जो नहीं पूछता हो, जो पूछता वही पढ़ाए, लेकिन जीरो लेवल से लेकर के पूरे अंत लेवल तक आपको पढ़ाए हैं। तो आप जरूर video को पूरा देखिएगा। अभी Calender का दो टाइप और आएगा, एक टाइप टेन और एक टाइप इलेवन, तब जाके संपूर्ण Calender आपका समाप्त होगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। टाइप नौ में क्या है बोल रहा है क्वेश्चन कि अगर दो मार्च दो हज़ार इक्कीस को दिन मंगलवार था तो बताइए छह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को कौन सा दिन होगा। यानी आपको क्वेश्चन पूछ रहा है कि दो मार्च दो हज़ार इक्कीस को, यानी दो मार्च दो हज़ार इक्कीस को मंगलवार था तो छह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को कौन सा दिन होगा। यानी अभी दो मार्च दे दिया है, दो मार्च का दिन आपको बता दिया है मंगलवार, इससे आगे का दिन आपसे पूछ रहा है। दो हज़ार इक्कीस का दिया है तो दो हज़ार इक्कीस में ही दिया पूछ रहा है, लेकिन दो हज़ार इक्कीस का मार्च में दो मार्च का दिन दे दिया है और छह दिसंबर का दिन आपसे क्या कर रहा है, पूछ रहा है। तो आप सबसे पहले ये निकालेंगे ना कि ये दिन और ये दिन के बीच जो अंतराल है वो कितने का है, इस दिन से ये दिन कितना ज्यादा है। आपको पीछे वाले क्लास में सब कुछ बताया गया है। तो ये सबसे पहले बात हम बताएंगे ना कि दो मार्च जो है, मार्च जो लगता है टोटल इकतीस दिन का लगता है, दो दिन इसमें समाप्त हो गया तो मार्च में जो अभी आपका टाइमिंग बचा है उनतीस तारीख मार्च में बचा है। अप्रैल जो लगता है तीस तारीख को लगता है, ये आपको याद होना चाहिए। मई जो है इकतीस तारीख को लगता है, जून जो है तीस तारीख को लगता है, जुलाई जो है इकतीस को लगता है, अगस्त जो है इकतीस को लगता है, सितंबर तीस को लगता है, अक्टूबर इकतीस को लगता है, नवंबर तीस को लगता है और दिसंबर में आपको बताना है छह दिसंबर का। खोल दीजिए <clears throat> खोल दीजिए खोल दीजिए तो खोल दीजिए तो।
देखिए तो यहां पे क्वेश्चन बोला है 2 मार्च 2021 को दिन मंगलवार था, तो 6 दिसंबर 2021 को कौन सा दिन होगा? आप सबसे पहले हमको ये बताओ कि 2 मार्च के यहां आप हो, आपको पहुंचना है 6 दिसंबर के यहां कैसे पहुंचोगे? मार्च टोटल 31 दिन का लगता है, 31 दिन में 2 दिन तो समाप्त हो गया है, मार्च में बचा है 29 दिन। अप्रैल 30 का लगता है, मई 31 का लगता है, जून जो है 30 का लगता है, जुलाई 31 का लगता है, अगस्त 31 का लगता है, सितंबर जो है 30 का लगता है, अक्टूबर 31 का लगता है, नवंबर 30 को लगता है और दिसंबर में 6 दिन जाना है। हम आपको बताए थे कि 7 से भाग दे देना भाई, तो सच्चौ का अट्ठाईस एक, इसमें 7 से भाग दे दो 2, क्योंकि आप पूरा तो Calender 7 का खेल है भाई, पूरे Calender में तो 7 से केवल भाग ही देना तो खेल है, मेन खेल तो यही है कि पूरे Calender में कैसे 7 से भाग देंगे। ऑड डे निकाल करके पूरा काम किया जाता है, चाहे आप टाइप 1 पढ़ो, चाहे टाइप 2 पढ़ो, चाहे टाइप 3 पढ़ो, एक दिमाग में बैठा लो कि 7 से भाग देकर ही पूरे चैप्टर को सॉल्व किए, क्योंकि एक हफ्ते में दिन रिपीट करने लगता है, इसी वजह से 7 से भाग देंगे। जो इतने बड़े बड़े को जोड़ेंगे ना, उससे बढ़िया है कि 7 से भाग दे देंगे तो छोटा हो जाएगा, छोटा को जोड़ना हमें आसान होगा।
अब देखेंगे यहाँ सच्चौक अट्ठाईस दो हो गया, यहाँ सच्चौक अट्ठाईस तीन हो गया, इसमें भाग देंगे सात से दो, इसमें भाग देंगे तीन, इसमें भाग देंगे तीन, इसमें भाग देंगे दो, इसमें भाग देंगे तीन, इसमें भाग देंगे दो और इसमें भाग नहीं लगेगा तो छह। अब अगला काम क्या करेंगे कि अब इसको जोड़कर पुनः एक बार सात से भाग देंगे, तो जोड़ने वाला काम नहीं करना है। देखो आप पीछे सीखते आए हो, दो दो चार चार तीन सात, यहां भी सात हो गया, कैंसिल करो, तीन तीन छह छह एक सात कैंसिल करो, यहां देखो दो दो चार चार तीन सात कैंसिल करो, बचा क्या चीज छह, यानी कि छह बचा है। यानी आपको मंगलवार में छह दिन जोड़ना है, आज छह दिन जोड़ने के बजाय आप एक दिन क्या कर सकते हैं, घटा सकते हैं, क्योंकि मंगलवार में छह दिन जोड़ो। देखो मंगलवार के बाद आता है बुधवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, सॉरी मंगलवार के बाद अच्छा से देखो बुधवार आता है, बृहस्पतिवार आता है, शुक्रवार आता है, शनिवार आता है, रविवार आता है और सोमवार आता है। छह दिन जोड़ने पर सोमवार आएगा। अगर वही मंगलवार में से अगर एक दिन घटा देते तो भी आ जाता कौन सा दिन, सोमवार। यानी मंगलवार में छह दिन जोड़ोगे तो भी सोमवार, और मंगलवार में से एक दिन घटाओगे तो भी कौन सा दिन। तो छह दिन जोड़ने से बढ़िया है कि एक दिन क्या कर लेंगे, घटा लेंगे, क्योंकि छह दिन जोड़ने का मतलब है एक दिन क्या करना, घटाना। तो इसका आंसर जो जाएगा सोमवार जाएगा। आगे आइए, अगला क्वेश्चन आपको नोट करना है, नोट कर लीजिए। आगे क्वेश्चन पे फिर हम लोग चलेंगे। क्वेश्चन दिया है सात जनवरी 2017, यानी कि सात जनवरी 2017, सॉरी 17 जनवरी 2017 को मंगलवार था, तो बताइए 14 दिसंबर 2017 को कौन सा दिन होगा। फिर वही क्वेश्चन है ना, हमें जनवरी से दिसंबर में जाना है। अब जल्दीबाजी में जाएंगे, जनवरी 31 दिन का लगता है कि 30 दिन का, ये आपको क्लियर पता होना चाहिए। तो बताइए जनवरी जो लगता है ना वो टोटल 31 दिन का लगता है। जनवरी कितने दिन का लगता है? 31 दिन का जनवरी लगता है। तो जनवरी 31 दिन का लगता है, थोड़ा यहां पे समझेंगे, जनवरी 31 दिन का लगता है तो यहां जनवरी जो है ना 17 जनवरी से आपका दिन मंगलवार था, तो बताना है कि 14 दिसंबर को आपका दिन कौन सा था। तो आप देखो जनवरी जब सत्रह इकतीस तारीख को लगता है तो इसमें 17 कैंसिल हो गया, मतलब इसमें 17 खत्म हो गया है। तो जनवरी में कितना दिन बचा है जी? जनवरी में कितना दिन बचा? 17 जब खत्म हो गया तो 14 दिन बचा है, बोल नहीं रहे क्योंकि जनवरी टोटल 31 दिनों का लगता है।
इसके बाद जनवरी के बाद फरवरी आएगा, लेकिन फरवरी का ख्याल इस बात का रखना है कि 2017 साधारण है कि लीप ईयर है, तो 2017 साधारण वर्ष है, और जब 2017 साधारण वर्ष है तो फरवरी जो लगेगा क को लगेगा 28 को। इसके बाद मार्च में आते हैं 31 लगेगा, अप्रैल आएगा 30, मई आएगा 31, जून आएगा 30, जुलाई आएगा 31, अगस्त आएगा 31, अगस्त आएगा 31, अगस्त के बाद सितंबर आएगा 31, अक्टूबर आएगा 31, नवंबर आएगा 30, और कितने दिसंबर को बताना है तो 14, तो यहां पे लिख देंगे 14। एक बात हमेशा ख्याल रखिएगा, हम इतना बड़ा बड़ा लिख रहे हैं केवल आपको समझाने के लिए, नहीं तो आपके दिमाग में सेट होना चाहिए कि जो 30 है उसको 2 लिखेंगे, जो 31 है उसको क्या लिखेंगे 3। लेकिन हम आपको समझाने के लिए इतना लंबा केवल काम कर रहे हैं। यहाँ 7 से भाग दे दो 0, यहाँ 7 से भाग दे दो 0, यहाँ 3 हो जाएगा, यहाँ 2 हो जाएगा, यहाँ 3 हो जाएगा, यहाँ 2 हो जाएगा, यहाँ 3 हो जाएगा, यहाँ भी 3 हो जाएगा, यहाँ 2 हो जाएगा, यहाँ 3 हो जाएगा, यहाँ 2 हो जाएगा, यहाँ पर 0 हो जाएगा। इसलिए हम किए ताकि ये छोटा बन जाए, इतने बड़े को जोड़ने से बढ़िया है कि छोटा को हम जोड़ेंगे। छोटा कैसे बनाएंगे तो 7 से भाग दे करके, 7 से भाग देंगे, जो शेष बचेगा वही लिखेंगे, क्योंकि आपको पीछे क्लास में इतना पढ़ा है कि अब स्पीड में भी पढ़ाएंगे तो आपको दिक्कत होने वाला नहीं है, आप देख लेना। इसलिए थोड़ा स्पीड में पढ़ा रहे हैं, जो बच्चे नए नए होंगे, जुड़े होंगे, डायरेक्ट टाइप 9 देखेंगे, उनको समझ में आने वाला भी नहीं है। देखो भाई, इसके बाद फिर ये नीचे वाले को जोड़ेंगे और फिर जोड़ने के बाद पुनः 7 से भाग देंगे, लेकिन जैसे ही जोड़ेंगे तो ये परिणाम बहुत ही बड़ा हो जाएगा, इस परिणाम को बहुत बड़ा हो जाएगा, फिर 7 से भाग देंगे तो परेशानी उत्पन्न होगा। इससे बढ़िया कभी भी आप जोड़ने का कोशिश मत कीजिए, आप डायरेक्ट काटने का कोशिश कीजिए। 2 2 4 4 3 7 कैंसिल हो गया, 2 2 4 4 3 7 कैंसिल हो गया। अब कितना बचा, 3 यहां बचा है, 3 यहां बचा है, 3 यहां बचा है, 3 3 6 और 6 3 9, और 9 में 7 से भाग दोगे तो शेष क्या आएगा, क्या आएगा 2। तो ये जनवरी का दिन है और ये दिसंबर का दिन था, तो बाद का दिन था, तो बाद का दिन रहता है तो 2 दिन जोड़ देते हैं। मंगलवार में 2 दिन जोड़ दीजिए, मंगलवार में 2 दिन जोड़िए तो बुधवार और बृहस्पतिवार का ही ऑप्शन में होगा, आपका आंसर क्या जाएगा, गुरुवार, क्योंकि शेष 2 आया है और जितना शेष आएगा उतना मंगलवार में आप जोड़ दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका आंसर मंगलवार में 2 दिन जोड़ेंगे तो बुधवार और क्या हो जाएगा, शुक्रवार। अरे बुधवार, बुधवार के बाद कौन सा दिन आता है, गुरुवार, तो आपका आंसर गुरुवार जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, आप लोग बनाइए जल्दीबाजी में आंसर बताइए, आप लोग बना सकते हैं, आप लोग बना सकते हैं, जल्दीबाजी में बनाइए। चलिए देखते हैं, हम बनाते हैं ना बोर्ड पे। देखिए बोला है 26 जनवरी 2016 को शुक्रवार था भाई, इसी दिन में जोड़ना होगा नहीं तो घटाना होगा, ये देख लीजिएगा। करे बता दो 26 फरवरी 2016 को शुक्रवार था तो 29 अगस्त 2016 को कौन सा दिन होगा, ये पूछ रहा है।
अब ये देखेंगे फरवरी जो लगेगा ना, ये लीप वर्ष है, ये लीप वर्ष है, ये लीप वर्ष है, तो लीप वर्ष में फरवरी उनतीस तारीख को लगता है, लीप वर्ष में फरवरी उनतीस तारीख को लगता है, और साधारण वर्ष में फरवरी का तारीख को लगता है अट्ठाईस। आप फरवरी में हो और आपको जाना है कहां पे? अगस्त में। और फरवरी से अगस्त में जाने के क्रम में जितने भी दिन होंगे उसको जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद सात से भाग देंगे, जो शेष बचेगा उतना दिन इस शुक्रवार में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। अब ध्यान से समझेंगे ना, फरवरी एक लीप वर्ष है तो फरवरी में छब्बीस दिन हो गया है, तो तीन दिन फरवरी का बचा, मार्च बचेगा इकतीस, अप्रैल बचेगा तीस, अप्रैल के बाद मई इकतीस, जून आपका तीस, जुलाई आपका इकतीस, अगस्त में उनतीस तारीख को जाना है, हम अगस्त में पहुंच गए। कहां पहुंच गए? अब इतने बड़े लेटर को कभी जोड़ने का कोशिश मत कीजिएगा, भाग दे दीजिएगा सात से ताकि आपका छोटा हो जाए। तो ये तो तीन है, छोटा ही है, ये भी सात से भाग देंगे तो तीन, सच्चा उक अट्ठाईस दो, इसमें सात से भाग देंगे तीन, इसमें सात से भाग देंगे दो, इसमें सात से भाग देंगे तीन, और इसमें सात से भाग देंगे तो एक। और इसको भी जोड़िएगा मत, काटिएगा, सात से काटिएगा, जोड़ना नहीं है। यहां देखिए, यहां तीन हो गया, यहां तीन हो गया, और ये एक मिलके तीन तीन छह एक सात, यहां दो दो चार चार तीन सात, आपका शेष बचा कितना? क्या शेष बचा है? सात से काटने के बाद बचा तीन ही ना, तो जो तीन बचा है वो शुक्रवार में तीन दिन जोड़ दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। शुक्रवार में तीन दिन जब जोड़िएगा तो शनिवार, रविवार और सोमवार, आपका आंसर कौन जाएगा? सोमवार, क्योंकि शुक्रवार में तीन दिन जोड़ेंगे तो सोमवार आंसर आएगा। आप देख लेंगे। और अगला क्वेश्चन आपके लिए दिया जा रहा है, चलिए देखेंगे क्वेश्चन अगला। करें पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौदह। अब देखिए पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौदह को शुक्रवार था। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, जैसे ही फरवरी को पार कर जाता है ना, ये साल के बारे में हमको नहीं सोचना है। जैसे ही ये फरवरी को पार कर गया ना, क्रॉस कर गया ना, तो ये साधारण वर्ष है, लीप वर्ष है, इसे हमें कोई मतलब, इससे मतलब कब होगा? जब ये फरवरी से पहले रहेगा। अगर ये लीप होगा तो भी कोई अंतर नहीं पड़ने वाला है, साधारण होगा तो भी कोई अंतर पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हमें अंतर पड़ता है फरवरी महीना से, और फरवरी को क्रॉस कर गया है। तो जब फरवरी को क्रॉस कर गया है तो चाहे ये साधारण वर्ष हो और चाहे ये लीप वर्ष हो, इसे हमें कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमें कंफ्यूजन होता है अगर फरवरी में अट्ठाईस ले कि उनतीस, तो उनतीस लेते हैं कब? जब लीप होता है तब, और अट्ठाईस लेते हैं कब? जब साधारण होता है तब। तो जब अट्ठाईस और उनतीस के बारे में हमको चर्चा ही नहीं करना है, ये फरवरी को क्रॉस कर चुका है, अप्रैल का है, तो अप्रैल के बाद हमें लीप वर्ष कहीं मिलता ही नहीं है, लीप महीना कहीं मिलता नहीं है, तो फिर हमें ये चर्चा नहीं करना है ना कि दो हज़ार चौदह साधारण वर्ष है कि दो हज़ार चौदह लीप वर्ष है, इसे हमें कोई मतलब नहीं है। इसे मतलब होता कब? जब फरवरी का पीछे का कोई डेट दिया रहता, जनवरी का चाहे फरवरी का, तब मतलब होता। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अप्रैल में 25 अप्रैल को है ना शुक्रवार, तो अप्रैल जो महीना लगता है ना वो 30 को लगता है, 25 दिन बीत गया है तो कितने दिन बाकी है? अप्रैल के बाद अब जल्दी लिखो मई, मई के बाद लिख दो जून, जून के बाद लिख अप्रैल, सॉरी अप्रैल के बाद मई, मई के बाद लिख दो जून, जून के बाद लिख दो जुलाई, जुलाई के बाद लिख दो अगस्त, अगस्त के बाद लिख दो सितंबर, सितंबर के बाद लिख दो अक्टूबर, अक्टूबर के बाद लिख दो नवंबर, नवंबर के बाद लिख दो दिसंबर। कितने दिसंबर को बोला है? बोल नहीं रहे। का दिसंबर को बोला है? 31 दिसंबर को बोला है ना। आप देखो 31 दिसंबर लिख चुके हैं। अब क्या करेंगे ना, ये सब में भाग देंगे तो ये तो 5 होगा, यहाँ 3 होगा, यहाँ 2 होगा, यहाँ 3 होगा, यहाँ 3 होगा, यहाँ 3 होगा, यहाँ 2 होगा, यहाँ 3 होगा, यहाँ 2 होगा और यहाँ पर क्या होगा 3। इतने फास्ट आपका भी कैलकुलेशन होना चाहिए। अब देखो जल्दी जल्दी कैंसिल करेंगे, 5 2 7, क्या काटेंगे? 7 बनाकर काटेंगे, उसको 7 बना करके काटेंगे। अब देखो 5 2 7 कर दिए ना यहाँ पे, और 2 2 4 4 3 कितना हो गया 7। अब देखो 3 3 6, तीन के 9 और 3 चौके 12, ये जोड़ दिए 12, 12 में 7 से भाग दे दो, आंसर क्या आएगा? क्या आया? कभी भी अगर 7 से बड़ा हो जाए तो उसमें 7 से बड़ा हो जाएगा तो 7 से भाग देंगे, जो शेष बचेगा उसको लिख लेंगे। 5 आया है तो शुक्रवार में 5 दिन जोड़ दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। शुक्रवार में 5 दिन जोड़िएगा तो शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार और बुधवार, यानी कि आपका आंसर जो आया बुधवार आया। आंसर टिक कर दिए बुधवार पे, नोट कर लीजिएगा। बोला है 23 मई 2012 को बुधवार था, तो कह रहे 23 अक्टूबर 2012 को कौन सा दिन होगा? फरवरी को पार कर गया, हमें लीप वर्ष साधारण वर्ष से कोई मतलब नहीं है। मई जो लगता है ये आपको याद होना चाहिए कि मई कितने दिन का लगता है, तो मई 31 दिन का लगता है। तो अभी आपके पास कितने दिन बचा हुआ है? 8 दिन। कितना बचा हुआ है? 8 दिन बचा हुआ। मई के बाद चले जाओ जून में 30 का लगता है, जुलाई आपका 31 का लगता है, अगस्त आपका 31 का लगता है, सितंबर 30 का लगता है, अक्टूबर में कितने तारीख हो जाना है? अब यहां पर 7 से भाग दो तो 1 आएगा, यहां पर 7 से भाग दोगे 2 आएगा, यहां पर 7 से भाग देंगे 3 आएगा, यहां पर 7 से भाग देंगे 3 आएगा, यहां पर 2 आएगा, यहां सात तिरी के इक्कीस दो आएगा, आएगा ना 2। यहां देखो 3 और 3 6 और 6 और 1 कितना हो गया 7। आपका बचा कितना 2 2 4 और 2 6। आपका 6 बचा, 6 में 7 से भाग नहीं लगेगा तो आपका शेष भी तो 6 ही बचेगा ना। तो इस दिन में क दिन जोड़ देना है, तो 6 दिन जोड़ने से बढ़िया है कि एक दिन घटा लीजिए, क्योंकि 6 दिन जोड़ना और एक दिन घटाना दोनों समान अर्थ होता है। तो बुधवार में 6 दिन जोड़िए, चाहे बुधवार में से एक दिन क्या कीजिए घटाइए, तो आपका आंसर कौन सा दिन आएगा? मंगलवार। आप लोग बनाओ इस क्वेश्चन को।
आप लोग बनाइए इस क्वेश्चन को। आगे देखेंगे। अच्छा सीखिए आप लोग, 10-20 मिनट का क्लास है, एक घंटे का, बैठिए सीखिए। करे पच्चीस नवंबर, पच्चीस नवंबर 2011 को शुक्रवार था, 25 नवंबर 2011 को शुक्रवार था, तो कह रहा है 26 फरवरी 2011 को कौन सा दिन था? भाई ये आप नवंबर में हैं, आपको फरवरी में जाना है, उल्टा जाना है। कहां जाना है? आप कहां पर हैं? नवंबर में, और आपको जाना कहां पे है? उल्टा जाना है भाई, उल्टा जाना है। अब हम क्या करेंगे कि हम उल्टा नहीं जाएंगे, हम फरवरी से चले जाते हैं किसके पास? बोल नहीं रहे, हम फरवरी से चले जाते हैं किसके पास? नवंबर के। ना कि हम नवंबर से फरवरी पीछा नहीं जाएंगे, हम फरवरी से जाते हैं किसके पास? लेकिन यहां क्वेश्चन बोला है कि आपको नवंबर से जाना है किसके पास? कहते ठीक है ना। अच्छा ये बताइए, अभी नवंबर का दिन है, आपको जाना है फरवरी में 2011 में, आगे जाना है कि पीछे जाना है? बोल नहीं रहे। आप पीछे जाते हैं तो घटाते हैं और आगे जाते हैं तो सात से भाग देने के बाद जो शेष बचता है उसको जोड़ेंगे कब? जब आगे का दिन दिया रहेगा। अगर पीछे का दिन दिया रहता है ना तो जोड़ते नहीं है, बल्कि क्या करते हैं, आज मंगलवार है, आज से पचास दिन पहले कौन सा दिन था, तो हम घटाएंगे ना कि पचास का करेंगे। अगर आज मंगलवार है सत्तर दिन बाद तो हम जोड़ेंगे, बाद वाला में जोड़ा जाता है और पहले वाला में क्या किया जाता है। तो अभी देखो ये नवंबर का दिन है, आपको जाना है कहां पे, तो आपको बैक की तरफ जाना है, पीछे की तरफ जाना है, तो सात से भाग देना, जो रिजल्ट आएगा ना, जो शेष बचेगा ना, उसको जोड़ना नहीं होगा, उसको क्या करना होगा। ऐसा क्वेश्चन ना आपको टाइप वन में पढ़ाए होंगे Calender का, आप video निकाल करके देख लेना, क्लियर हो जाएगा। चलो भाई हम लोग फरवरी से चर्चा करते हैं। फरवरी का है तो इसको चेक भी करना है, साधारण है कि लीप ईयर। कैसा वर्ष है जी? 2011 कैसा है? साधारण। तो फरवरी 26 हो गया, तो इसमें फरवरी में जो बचा है क दिन बचा है? 12। मार्च में आपका बचा कितना? 31। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, अगस्त के बाद सितंबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, अक्टूबर के बाद नवंबर। कितने नवंबर को है जी?
कब नवंबर को है? निकाल देंगे ना डेट यहाँ पे। अब यहाँ सात से भाग देंगे तो कितना? पांच, यहाँ तीन, यहाँ दो, यहाँ तीन, यहाँ दो, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ तीन, यहाँ दो, यहाँ तीन, और सत्तरी के तो चार तीन बोल नहीं रहे, आ दो आ दो चार तीन सात, और यहाँ पे देखेंगे ना पांच दो सात, बचा कितना? एगो तीन यहाँ पर बचा है और एगो तीन यहाँ पर बचा है और एगो तीन यहाँ पर बचा, तीन जगह बना है ना। तितिरी के नौ बड़ा है तो सात से भाग दीजिए, कितना आया? शेष कितना आया? शेष कितना आया? तो जब ये दिन दिया है और पीछे का दिन पूछ रहा है तो इसमें दो जोड़ेंगे नहीं बल्कि दो क्या कर देंगे, क्या करेंगे? क्योंकि ये पीछे का दिन है, अगर ये आगे का दिन होता ना तो हम जोड़ते, लेकिन ये पीछे का दिन होने के वजह से दो जोड़ेंगे नहीं बल्कि दो क्या कर देंगे। तो ये दिन है शुक्रवार, और जब दो घटाएंगे तो दिन आ जाएगा बुधवार। कौन सा दिन आ जाएगा? क्लियर? कोई दिक्कत नहीं ना है? तो आपका दिन बुधवार आ जाएगा। चलिए अब यहां देखते हैं ना, करे 26 दिसंबर 2009 को शनिवार था, ये दिसंबर का दिन दिया हुआ है और ये मार्च का दिन पूछ रहा है ना, तो आप मार्च से चले आओ किसके पास? किसके पास? क्योंकि ये अभी का दिसंबर का दे दिया, आपको पीछे ले जा रहा है। कह रहा कि आप मार्च में बताइए क्या था। आज हम बता दिए कि 26 दिसंबर 2009 को शनिवार था, तो 12 मार्च 2009 को सप्ताह का कौन सा दिन था? यानी कि दिसंबर का दिन दिए हैं और आपको पूछ किस में रहे हैं, तो आगे की तरफ ले जा रहे हैं कि पीछे की तरफ? पीछे की तरफ ले जा रहे हैं। जब पीछे की तरफ ले जाएंगे तो घटाएंगे, और जब आगे की तरफ ले जाएंगे तो क्या करेंगे? जोड़ेंगे। आराम से देखेंगे ना, तो अभी आप देखेंगे आप हैं दिसंबर में, आपको जा कहां जाना है? तो मार्च आगे है कि पीछे? तो जब पीछे होगा तो जो शेष बचेगा उसको घटाएंगे, और जब आगे का दिन पूछता है तो जो शेष बचेगा उसको क्या करेंगे? अब बात है कि ये दोनों के दिनों का डिफरेंस कैसे निकलेगा, तो हम यहां से चलेंगे और किसके पास आ जाएंगे? दिसंबर के पास। तो मार्च में कब मार्च हो गया?
तो 12 मार्च जब हो गया तो मार्च टोटल लगता है 31 दिन का। तो अभी मार्च में कितना दिन बचा है? अप्रैल में 30, जून में कितना? 31। नहीं, मार्च के बाद तो अब मार्च ये हो गया ना, अप्रैल 30, अप्रैल के बाद मई, मई के बाद जून, जून के बाद जुलाई, जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त के बाद सितंबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, अक्टूबर के बाद नवंबर, और नवंबर के बाद क्या आता है? दिसंबर। कितने दिसंबर को जाना है? आप क्या कर रहे हैं कि 12 मार्च से लेकर के और 26 दिसंबर तक कितने दिन हो रहे हैं ये निकाल रहे हैं, और इसको निकालने के बाद ये सभी को आपस में जोड़ रहे हैं, और जोड़ने के बाद 7 से भाग दे रहे हैं। इसलिए 7 से भाग दे रहे हैं ना कि दिन जो है ना 7 दिन पर रिपीट करने लगता है, 7 दिन पर रिपीट करने लगता है, इसलिए 7 से भाग देंगे। तो अब यहां 7 से भाग देंगे, 7 दूनी 14, 5 बचा, यहाँ 2 बचा, यहाँ 3 बचा, यहाँ 2 बचा, यहाँ 3 बचा। ये सब तो आपको याद ही हो गया होगा, इतना बार पढ़ाई कि याद हो गया होगा। यहाँ 2 बचा, सात तिरी के इक्कीस, यहाँ कितना बचा? 5। अब इसको भी जोड़ना है, लेकिन आप जोड़िए नहीं, आप 7 से काटिए, पहले काट लीजिए, 5 2 7। यहां देखिए 2 2 4 4 3 7, यहां देखेंगे ना अब नहीं कटेगा, यहां 5 2 7 और यहां 3 3 6 तितरी के 9 बचेगा, तो 9 में 7 से भाग दे दो, शेष कितना आया? अगर आप ये टोटल को भी जोड़ करके 7 से भाग देते तो शेष कितना आता? कितना आता? 2। अच्छा, आप इसको भी टोटल को जोड़ के 7 से भाग देते तो शेष कितना आता? तो हम आप इसको छोटा बनाने के लिए सिखाएं, क्यों इतना बड़ा बड़ा जोड़ेंगे? जहां 7 बने कर दे, और जो लास्ट में बचा है 2 3 को इन लोग को जोड़ दिए, 3 3 6 3 के 9, और 9 में 7 से भाग दे दे, शेष 2। अब रुक जाइएगा, ये शनिवार दिया हुआ है तो इससे आगे का दिन पूछ रहा है कि पीछे का? तो जब पीछे का पूछेगा तो इस शेष को घटा देंगे, और जब आगे का पूछेगा तो क्या कर देंगे? जोड़ दे। तो शनिवार में 2 दिन घटाएंगे तो कौन सा दिन आएगा? रविवार। और रविवार के पहले कौन आता है? सोमवार। तो ये आपका आंसर बन गया, ये आपका आंसर बन गया, कोई दिक्कत नहीं ना है। ये कौन सा दिन है? आज शनिवार में से 2 दिन घटाइए, कितना दिन घटाइए? बीएफए होगा ना। ये हमेशा ख्याल रखिए, कभी सोमवार होगा क्या? आगे ना सोमवार होगा, पीछे में कौन सा दिन होगा? कौन दिन होगा? तो शनिवार में से एक दिन घटाओगे तो शुक्रवार, और एक दिन और घटाओगे तो कौन सा दिन होगा? गुरुवार। तो आपका आंसर कौन सा दिन जाएगा? गुरुवार। क्लियर? अगला क्वेश्चन, 1 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को गुरुवार मान लिया गया है, तो कह रहा है 31 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को कौन सा दिन होगा? 31 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को कौन सा दिन होगा? तो भाई हम आपको पढ़ाए थे कि एक साधारण वर्ष, ये लीप वर्ष है, इसका ख्याल रखना है। ये कैसा वर्ष है? एक लीप वर्ष में साल का पहला दिन और आखिरी दिन जो होता है, आखिरी दिन हमेशा एक ज्यादा होता है लीप वर्ष में। तो अगर ये गुरुवार था तो आखिरी दिन जो होगा कौन सा दिन होगा? शुक्रवार। ये एक लीप वर्ष है, लीप वर्ष का पहला दिन बता दिया गया है, कौन सा दिन है? बोल नहीं रहो। लीप वर्ष का पहला दिन कौन है? और यही लीप वर्ष का कौन सा दिन पूछा जा रहा है? आखिरी दिन पूछा जा रहा है इकतीस दिसंबर के बारे में। तो एक लीप वर्ष में जो पहला दिन होता है आखिरी दिन उससे एक ज्यादा होता है। एक लीप वर्ष का पहला जनवरी जो होगा, एक जनवरी जो होगा, और उसी लीप वर्ष का इकतीस दिसंबर का चर्चा किया जाए तो जनवरी एक जनवरी से एक दिन ज्यादा होगा। तो एक जनवरी को दिन गुरुवार था, तो बताइए इकतीस दिसंबर को दिन कौन सा होगा? शुक्र। अगर यही एक साधारण वर्ष होता तो पहला जनवरी और आखिरी दिन जो होता है दिसंबर का इकतीस दिसंबर, दोनों ही आपस में क्या होता है? समान। लेकिन कब? जब साधारण वर्ष होता है तो एक साधारण वर्ष में साल का पहला दिन और साल का आखिरी दिन समान होता है, जबकि एक लीप वर्ष में साल का पहला दिन से साल का आखिरी दिन एक दिन क्या होता है। आइए इसको प्रैक्टिकली हम लोग बनाकर भी थोड़ा चेक करते हैं। जनवरी एक हो गया तो जनवरी में अभी तीस दिन बचा हुआ है, फरवरी लीप है तो उनतीस को लगेगा, इसके बाद मार्च लिखेंगे, इसके बाद सॉरी इसके बाद मार्च लिखेंगे, अप्रैल लिखेंगे, मई लिखेंगे, जून लिखेंगे, जुलाई लिखेंगे, जुलाई के बाद क्या लिखेंगे तो अगस्त लिखेंगे, अगस्त के बाद सितंबर लिखेंगे, सितंबर के बाद अक्टूबर लिखेंगे, अक्टूबर के बाद नवंबर लिखेंगे, नवंबर के बाद दिसंबर, यही ना लिखेंगे। लिखना होता तो यही लिखते। तो अब टाइम पास करेंगे केवल बना बना करके, अगर आपको याद रहेगा तो डायरेक्ट आंसर मारेंगे। यहां शेष क्या बचेगा? दो यहां शेष बचेगा, एक यहां बचेगा, तीन यहां बचेगा, दो यहां बचेगा, तीन यहां बचेगा, दो यहां बचेगा, तीन यहां बचेगा, तीन यहां बचेगा, दो यहां बचेगा, तीन यहां बचेगा, दो, और यहां क्या बचेगा? अब इसको जोड़ना नहीं है, पहले काटना है। तीन तीन छह, छह एक कितना होता है जी? सात, और दो दो चार चार तीन कितना होता है? सात, दो दो चार चार तीन कितना होता है? सात, तीन तीन छह, छह दो कितना होता है? आठ में ना, आठ में जब सात से भाग देंगे तो कितना आता है? एक, यानी शेष एक बचा है ना। तो आप बताइए जनवरी का दिन है, दिसंबर आगे है कि पीछे? तो आगे है तो इसमें जोड़ेंगे कि घटाएंगे? तो गुरुवार में एक दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आ जाएगा? क्लियर? कोई दिक्कत नहीं है ना? तो बना भी सकते हैं, अगर कहीं आप कंसेप्ट भूल गए, कहीं आप रटने वाला चीज भूल गए तो आप बनाकर भी ऐसे अपना आंसर निकाल सकते हैं, दिखा सकते हैं कि देखो ये दिन आ चुका है।
करे 19 दिसंबर 2017 को मंगलवार था, तो करे 13 जून 2017 को कौन सा दिन होगा? तो हम पहले 13 जून से यहां तक निकाल लेते हैं, क्योंकि ये छोटा है और ये इससे बड़ा है, तो कभी भी हम आगे के तरफ चलेंगे। मई के बाद जून आता है, जून जो है 30 दिनों का लगता है, तो जून में कितना दिन बचा हुआ? जून में 13 दिन समाप्त हो गया है, तो जून में बचा कितना दिन? बोल नहीं रहो। तो जून के बाद आता है जुलाई, जुलाई के बाद आता है अगस्त, अगस्त के बाद आ जाता है सितंबर, सितंबर के बाद आ जाता है अक्टूबर, अक्टूबर के बाद आ जाता है नवंबर, नवंबर के बाद आता है क्या चीज? दिसंबर। और दिसंबर में कहां तक जाना है? आप बताइए, दिसंबर का दिन दिया है, दिसंबर में दिन दे दिया है और आपका जून का पूछ रहा है, तो आगे जाना है कि पीछे, इसका जानकारी होना चाहिए। जून पीछे आता है कि जून दिसंबर के आगे में आएगा? तो दिसंबर के पीछे में जून आएगा ना, तो जो भी रिजल्ट आएगा तो उसको जोड़ेंगे कि घटाएंगे? क्या करेंगे? घटाएंगे, ये हमेशा ख्याल रखिएगा। यहां देखेंगे 7 से जब भाग देंगे ना तो 7 दूनी 14, कितना बचा? 3। यहां भी 3 बचेगा, यहां भी 3 बचेगा, यहां 2 बचेगा, यहां 3 बचेगा, बचेगा ना जी? यहां 2 बचेगा, 7 दूनी 14, कितना बचेगा? 5। तो 5 दो 7 हो गया ना, 3 3 6 3 के 9, 3 चौके 12, 13 1 14 हो जाएगा क्या? 3 3 6 3 के 9 12, 12 दो, कोई शेष नहीं बचा। शेष क्या बचा? बोल नहीं रहे। अगर विश्वास नहीं है तो सबको जोड़ लो, 3 3 6 3 के 9, 9 2 11, 11 3 14, 14 2 16, 16 5 कितना होता है? 21 में जब 7 से भाग दोगे तो शेष क्या आएगा? तो 0 आने का मतलब है कि इसमें ना एक दिन जोड़ना है ना एक दिन कितना जोड़ना है, 0, मतलब कि कुछ भी नहीं जोड़ना है ना कुछ भी घटाना है। यानी ये मंगलवार था ना, तो उस दिन भी कौन सा दिन होगा? क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं, मंगलवार होगा ना, आगे बढ़ते हैं। 28 फरवरी 2008 को गुरुवार था। कितना फरवरी? 28 फरवरी 2008 को कौन सा दिन था? फरवरी का दिन दे दिया है। और 28 फरवरी 2009 का कौन सा दिन होगा ये चर्चा कर रहा है। पहले ये बताइए, ये वाला जो वर्ष है ये कैसा वर्ष है? क्लियर है ना? कैसा वर्ष है? लीप ईयर है ना। और ये डेट जो है और ये डेट जो है दोनों कैसा डेट है? बोल नहीं रहे, दोनों कैसा डेट है? सेम डेट है। तो एक डेट सेम से अगला साल अगर उसी डेट सेम को सेम डेट में जाते हैं तो आपका 2 दिन बढ़ जाता है। क दिन बढ़ जाता है?
अगर ये समान डेट से अगले साल समान डेट में जाएंगे तो आपका क दिन बढ़ जाता है, बोल नहीं रहे। लेकिन कब? जब वह वर्ष लीप रहेगा, अगर साधारण रहेगा तो, साधारण रहेगा तो, और लीप रहेगा तो, एक समान डेट से 28 फरवरी से आपको 28 फरवरी में जाना है, लेकिन ये 28 फरवरी 2008 का है और ये 28 फरवरी 2000। तो हमें ये बताइए कि बीच में लीप वर्ष पड़ा कि नहीं? कौन लीप वर्ष पड़ा है? क्योंकि फरवरी से गुजर के ही तो जाएगा, 29 तारीख से होकर ही ना जाएगा। तो जब 29 से होकर जाएगा तो लीप कहीं ना कहीं बीच में पड़ेगा। तो एक साल से जब आप दूसरे साल में प्रवेश करते हैं तो दो दिन बढ़ता है, लेकिन कब? जब बीच में लीप पड़ जाता है। लेकिन अगर वही साधारण रहेगा तो कितने दिन बढ़ेगा? बोल नहीं रहो। साधारण रहेगा तो क दिन? एक दिन। लीप रहेगा तो, अगर आपको विश्वास नहीं होगा तो डेट निकाल करके बना लेना, ऐसे हम बता दिए हैं, आप प्रैक्टिकल भी घर पे बैठ के अच्छे से करते रहना। तो दो दिन बढ़ेगा तो ये गुरुवार है, और गुरुवार में क दिन जोड़ेंगे तो शुक्रवार और कौन सा दिन हो जाएगा? शनिवार। आंसर तैयार हो गया। आप कहोगे कि नहीं इसको जोड़ करके बताइए, इसको थोड़ा समझाइए, तो आप भी घर पे बैठ करके इसको जोड़ सकते हो, ध्यान से समझना। अच्छे बताओ, फरवरी कितना है? 28 है ना, तो एक दिन तो बचा हुआ। इसके बाद मार्च में आते हैं, मार्च, अप्रैल, मई, इसके बाद आ जाते हैं जून, इसके बाद क्या आएंगे? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर के बाद क्या आ जाएगा? दिसंबर, दिसंबर के बाद क्या आता है? जनवरी, और जनवरी के क्या चीज? फरवरी। कब फरवरी को बोला है? आप देख लेना, दो ही शेष बचेगा। ये एक हो गया, ये तीन हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये तीन हो गया, ये तीन हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये तीन हो गया, और ये क्या बन गया? जीरो। ठीक है ना। अब सात बना के काटिए, तीन और चार कितना होता है? सात हो जाता है ना। अब यहां देखो, यहां तीन और यहां तीन मिल गया छह, छह एक सात, कैंसिल हो गया। यहां तीन और आ, तीन हो गया ना, तीन और दो दो चार, चार तीन कितना हो गया? सात। अब यहां देखो तीन तीन छह तितरी के, तो नौ में से सात से भाग देंगे तो शेष क्या आया? तो दो दिन जब गुरुवार में जोड़ेंगे तो ये दिन नहीं आ जाएगा। क्लियर है ना? तो आप लोग ऐसे मत बनाइए, याद रखिए कि एक साल से दूसरे साल में प्रवेश करते हैं तो कब दिन बढ़ता है, लेकिन कब? जब बीच में लीप ईयर पड़ेगा, और जब साधारण पड़ेगा तो एक दिन। क्लियर ना? <coughs> 27 जनवरी 2004 को मंगलवार था, बताइए रास्ते में लीप वर्ष पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? तो कह रहे 27 जनवरी 2005 को कौन सा, एक साल जाना है, मंगलवार है ना जी, बीच में फरवरी लीप वर्ष पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? क दिन पड़ेगा बताओ? दो दिन पड़ेगा ना, तो मंगलवार में दो दिन जोड़ो, कौन सा दिन आ जाएगा? गुरुवार, आंसर हो गया। करे 6 फरवरी 2000, 2001 लीप वर्ष है, कैसा वर्ष है? 6 फरवरी 2000 को रविवार है, तो करे 6 फरवरी 2001 को कौन सा, तो क दिन बढ़ेगा? तो रविवार में दो दिन जोड़ दीजिएगा ना, आंसर आ जाएगा। करे कि 1 मार्च 2008 को कैसा है, ये कौन सा वर्ष है? लीप वर्ष, शनिवार है, तो एक ही मार्च को बताना है, लेकिन 2009 में क दिन बढ़ेगा? तो शनिवार में दो दिन जोड़िए, कौन सा दिन आ जाएगा? सोमवार। अच्छा मार्च का दिन दिया है, सॉरी। अच्छा ये बात बताइए, ये सॉरी हम सबसे जनवरी, 1 मार्च 2008 को कौन सा दिन होगा? 1 मार्च 2008 को कौन सा दिन होगा? तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं 1 मार्च 2009 को कौन सा दिन होगा, ये बताइए। देखिए भाई ये मार्च है, ये 2008 को अब हम साधारण मानेंगे। कैसा मानेंगे? इसलिए साधारण मानेंगे ना क्योंकि ये फरवरी को क्या कर गया है, फरवरी को क्या कर गया है, तो जब फरवरी को पार करेगा तो कैसा मान लेंगे? और जब फरवरी से पहले रहता तो इसी को क्या मानते? लीप, क्योंकि अब रास्ते में फरवरी नहीं मिलेगा, तो जब नहीं मिलेगा तो 2008 को क्या मानेंगे? और 2008 से 2000 किसमें जाना है? बोल नहीं रहे। तो एक साधारण से एक साधारण में जाएंगे तो कै दिन बढ़ेगा? और जब एक लीप वर्ष से साधारण में जाते हैं तो, तो हमको साधारण से साधारण में जाना तो एक ही दिन बढ़ेगा ना, तो ये कौन सा दिन है? तो एक दिन जोड़ दीजिए, शनिवार के बाद कौन सा दिन आ जाएगा? रविवार। देखिए बोर्ड पे करे 4 सितंबर 2004 को शनिवार था, तो इसको क्या मानिएगा? साधारण ना जी। क्यों साधारण मानेंगे, कोई बता देगा? क्योंकि फरवरी को क्या कर गया है, पार कर गया है, और आपको 4 सितंबर में जाना है 2005 में, कब दिन जोड़िएगा? तो शनिवार है तो शनिवार में एक दिन जोड़ दीजिएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा? रविवार।
तीन जुलाई 2000, इसको कैसा मानिएगा आप? बताओ बताओ कैसा मानोगे? साधारण ना? क्यों साधारण मानेंगे? क्योंकि ये फरवरी को क्या कर गया है और 2001 में जाना है तो सोमवार में क दिन जोड़ेंगे? साधारण से साधारण में जाने में एक दिन ना, तो सोमवार में एक दिन जोड़ दीजिए, कौन सा दिन आ जाएगा? मंगलवार। ये 23 जनवरी 2019 है, तो 2019 जो है ना एक कैसा वर्ष है? हाँ देखिए इसमें बीच में फरवरी पड़ेगा लेकिन ये साधारण होगा। 2019 में चार से भाग नहीं लगता है तो साधारण है, और हमको 2020 में जाना है, और 2020 में क जनवरी को जाना है? 23 जनवरी को। कुछ लोग के मन में सवाल होगा कि सर ये ना साधारण है, ये तो लीप है, तो लीप को क्रॉस नहीं ना किया है, फरवरी को पार नहीं ना किया है, फरवरी से कहाँ है, कहाँ है? तो इस दोनों के रास्ते में कहीं फरवरी 29 पड़ा है क्या? 28 ना पड़ा है, तो ये भी साधारण है और ये भी हमको साधारण ही है, क्योंकि जब 29 को पार करते तब ना इसका लीप का गिनती होता। तो एक साधारण से एक साधारण में जाएंगे तो क दिन जुटेगा? तो एक दिन जोड़ दीजिए, कौन सा दिन? ये देखेंगे 20 मार्च 2015, तो 2015 ये तो फरवरी को क्रॉस कर गया तो कोई मतलब ही नहीं है। और यहां पर कह रहा है 20 मार्च 2016, आप थोड़ा ध्यान से समझने वाला चीज है। यहां पर बोला है 20 मार्च 2015 को शुक्रवार था, ये एक साधारण है, कैसा है? लेकिन ये वाला जो रास्ता में इसका आया ना 2016, ये क्या है? क्योंकि लीप को ये क्रॉस कर गया है, इसके दोनों के बीच में कहीं ना कहीं 29 हमें पड़ा है। कौन पड़ा है? 29 फरवरी। कौन? देखिए यहां तो नहीं पड़ा था, मार्च में चल गए थे 2015 में तो हमें नहीं मिला फरवरी। जैसे ही 2016 में प्रवेश किए तो हमको क तारीख तक आना है, बोल नहीं रहे, तो फरवरी से होकर ही ना मार्च में आए होंगे। तो 2016 तो कैसा वर्ष है? तो जो बीच में एगो फरवरी मिला था वो फरवरी कितना दिन का होगा? 29। तो जब बीच में अगर लीप मिल जाएगा तो क दिन बढ़ जाता है, और जब नहीं मिलेगा तो एक दिन, तो दो दिन बढ़ाइए, शुक्रवार में दो दिन, तो शनिवार और क्या हो जाएगा? रविवार। आंसर टिक कर दीजिए रविवार।
अब देखेंगे 15 जुलाई चौसठ को बुधवार था तो 15 जुलाई पैंसठ, ये फरवरी को क्रॉस कर गया है तो इसको कैसा मान लेंगे? लीप ईयर। और ये तो साधारण है ना है, तो साधारण से साधारण का दिन कहीं बीच रास्ता में लीप मिलेगा का? फरवरी उनतीस मिलने वाला है, ये भी फरवरी को क्रॉस कर गया है, और जब ये फरवरी पैंसठ में जाएंगे तो फरवरी कितना का लगेगा? अट्ठाईस। चौसठ में फरवरी लगता है उनतीस को, लेकिन फरवरी को क्रॉस कर गया है। ये कब का डेट पूछ रहा है? जुलाई का। तो इस बीच रास्ते में कहीं फरवरी मिला, ये दोनों के बीच में फरवरी मिलेगा तो फरवरी तो मिलेगा, लेकिन कब को मिलेगा? अट्ठाईस का। वो महीना उनतीस वाला मिलने वाला, उनतीस का मिलता कब? जो जो साल किससे कट जाए? चार से। तो बताइए ये बुधवार में कब दिन जोड़िएगा? अब देखेंगे ना, दस जनवरी दो हज़ार तीन, तो ये दो हज़ार तीन मेरा कैसा वर्ष है? अब यहां भी बोल रहा है दस जनवरी दो हज़ार चार, तो इसको भी साधारण मानेंगे। अब आपके मन में सवाल आ गया, सर ऐसा क्यों मान रहे हैं? ते, तेरह दस जनवरी दो हज़ार तीन, तो दो हज़ार तीन का फरवरी मिलेगा हमको, दो हज़ार तीन का फरवरी मिलेगा हमको, लेकिन क तारीख को लगेगा? अट्ठाईस। कब को लगेगा? तो दो हज़ार तीन तो साधारण वर्ष हो गया, हो गया ना। दो हज़ार चार में एक लीप वर्ष है, लेकिन इसका फरवरी से हमें मुलाकात होने वाला, ये क जनवरी तक का डेट पूछ रहा है, तो इसको भी हम क्या मान लेंगे? क्योंकि इस ये भी साधारण हो गया, ये भी साधारण हो, बीच में कहीं भी लीप मिलने वाला, तो जब बीच में लीप नहीं मिलेगा तो क गो दिन बढ़ेगा? तो सोमवार है, या जब एक दिन जोड़ दीजिए तो कौन सा दिन हो जाएगा? मंगलवार। किसी को दिक्कत? बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो कौन सा दिन होगा? मंगलवार होगा। ठीक है, आप लोग बताइए, तो बताइए आप लोग। बीस मार्च दो हज़ार तीन, देखो वही क्वेश्चन है, ये एक साधारण है, ठीक है। साधारण के बाद जैसे ही आप दो हज़ार चार में प्रवेश करोगे तो कब फरवरी मिलेगा? बीच में, इस दोनों के बीच में उनतीस फरवरी मिलेगा कि नहीं? तो जब उनतीस फरवरी मिलेगा तो कब दिन जोड़ेंगे? और जब अट्ठाईस फरवरी मिलेगा तो, तो उनतीस फरवरी मिल गया तो दो दिन जोड़ दीजिए, गुरुवार आंसर आ जाएगा।
2007, ये 2000 क्या है, दिन कौन सा है, बुधवार। यहां तो साधारण है ना, लेकिन ये 7 नवंबर 2000 कौन है, तो जब 8 2008 में आए होंगे तो 29 फरवरी मिला होगा कि नहीं मिला होगा, ये क्लियर कीजिए हमको। 2008 के बीच में नवंबर जब गए तो जनवरी फरवरी होकर ही ना गए होंगे, तो 29 कब फरवरी मिला होगा, बोल नहीं रहे। अरे फरवरी जो है कितने दिन का मिला होगा, 29, क्योंकि लीप है, तो जब लीप रहेगा तो कितना दिन जोड़ेंगे, तो कौन सा दिन है, बुधवार में 2 दिन जोड़िए तो शुक्रवार आपका आंसर जाएगा। <clears throat> चलेंगे देखेंगे ना, ये 2000 लीप है, ये लीप नहीं है, ये फरवरी को क्रॉस कर गया है, तो इसको क्या मानेंगे, साधारण मानेंगे। इसके पीछे जो था ना वो फरवरी गुजर गया था, इसके आगे हमको जाना है, और कहां तक जाना है, 3 जनवरी तक ना जी। अब देखिए बड़ा मजेदार क्वेश्चन है, बोर्ड पे देखेंगे। अब समान डेट नहीं है, ये 3 दिसंबर है तो यहाँ क जनवरी है। ये सब काम कब करते हैं, जब दोनों डेट समान रहता है, लेकिन ये डेट समान नहीं है। दिसंबर 31 को लगता है, 3 दिन बीत गया तो क दिन बचा है, बोल नहीं रहे, 28। इसके बाद जनवरी आएगा अगला साल का, 2001 का जनवरी आएगा, क जनवरी है, तो 3 दिन इसमें जोड़ देंगे, तो 28 में भाग दीजिए 7 से, 0 ना, और इसमें 3, तो 3 ना बचा। तो बताइए 2000 में है, आपको जाना है 2000 क जनवरी तक जाना है, तो आप ऐसे भी सोच सकते थे कि 28 दिन बचा था किस में, दिसंबर में, और 3 जनवरी को, तो 28 और 3 टोटल कितना होता है, और 31 में भी 7 से भाग देते तो 3 ना आता, तो इसमें 3 दिन जोड़ दीजिए, तो सोमवार, मंगलवार और बुधवार आपका आंसर है। बता सकते हैं आप लोग? देखिए 1 अक्टूबर को क्या था, तो आपको पूछ रहा है 1 नवंबर, नवंबर को कौन सा दिन होगा, साल का कोई जिक्र किया है आपको, उससे कोई मतलब नहीं। अक्टूबर कितने दिन का लगता है, 31 का लगता है, तो 30 दिन अक्टूबर में, और 1 नवंबर को पूछ रहा था 1 दिन नवंबर में, टोटल हो गया 31, 31 में 7 से भाग देंगे, शेष क्या आएगा, तो रविवार में 3 दिन जोड़ देंगे, आंसर जाएगा कौन सा दिन, बुधवार। कोई दिक्कत नहीं ना है आप लोग के लिए, बनाओ जल्दी में क्वेश्चन।
एक फरवरी 2020, एक फरवरी 2020 को बृहस्पतिवार था, तो 5 मार्च 2020 को क्या दिक्कत है ना, 2020 एक कैसा वर्ष है? लीप वर्ष है। 1 फरवरी हो गया तो अभी फर, फरवरी में का दिन बचा है? 28। और कब मार्च को पूछा है? कितने मार्च को पूछा है? 5। तो 5 जोड़ देंगे ना, 28 और 5 कितना होता है? 33। 33 में किससे भाग देंगे? 7 से। सच्चौक 28, तो शेष क्या बचेगा? 5। ऐसे भी जानते हो कि ये 7 से कैंसिल हो जाएगा तो 5 ही ना बचेगा। तो इस बृहस्पतिवार में कब दिन जोड़ देना है? 5 दिन जोड़िए, और चाहे 2 दिन क्या कर दीजिए, घटा दीजिए। तो 2 दिन घटाइएगा तो मंगलवार आ जाएगा, और चाहे 5 दिन जोड़ दीजिए। बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार, शनिवार, शनिवार के बाद रविवार, सोमवार और मंगलवार। तो आपका आंसर जाएगा कौन सा दिन? मंगलवार। आपका आंसर जाएगा मंगलवार। 3 अप्रैल, सॉरी कब अप्रैल है? शुक्रवार था 2000 में। तो कह रहे 17 जुलाई को बताइए कौन सा दिन होगा। तो अप्रैल कितने का लगता है कोई बताएगा? 30 का तो 21 दिन बचा हुआ है अप्रैल में, मई में 31 बचा हुआ है, मई के बाद जून, जून आपका 30, जुलाई आपको कितने तारीख को बताना है? 17, यही ना दिन बताना है। आपका अप्रैल का दिन दे दिया है, जुलाई का पूछ रहा है, 2000 में भी, ये भी 2000 में पूछ रहा है। देखिए 7 से भाग देंगे तो 0, 3 आ गया, यहाँ 2 आ गया, 7 दूनी के तो 3 आया ना जी, 7 दूनी के 14, 3 17, तो 3 3 6 6 2 कितना होता है? 8 में 7 से भाग देंगे तो शेष कितना? 1। तो आप एक दिन जोड़ दीजिए शुक्रवार में, तो एक दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आ जाएगा? शनिवार। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, यदि नवंबर की पहली तारीख, नवंबर की पहली तारीख यानी 1 नवंबर को बोल रहा है, 1 नवंबर को बोल रहा है, पहली तारीख को सोमवार पड़ती थी तो 25 नवंबर को कौन सा दिन होगा? तो ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है। 1 नवंबर से आपको कहां जाना है, कितना आगे जाएंगे? 24 ना जी, तो 24 में 7 से भाग दीजिए, सत्तरी के कितना आया? तो 3 दिन जोड़ दीजिए, तो सोमवार में 3 दिन जोड़िए, कौन सा दिन आ जाएगा? कौन सा दिन आ जाएगा? बृहस्पतिवार आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, बोर्ड पे देखिएगा, वर्ष 1988 में स्वतंत्रता दिवस बुधवार को मनाया गया था। अच्छा, एक गणतंत्र दिवस होता है और एक स्वतंत्र दिवस। स्वतंत्र दिवस कब मनता है कोई बता देगा? बोल नहीं रहे। 15 अगस्त 1988 को दिन बता दिया है, कौन सा दिन है? बुधवार है। ये ना बोला है बुधवार है। तो कह रहे उन्नीस सौ नवासी में यह किस दिन मनाया जाएगा? तो बताइए, अट्ठासी एक लीप वर्ष है, बोल नहीं रहे, लेकिन ये फरवरी को क्या कर गया है? किसको क्रॉस कर गया है? फरवरी को। तो ये डेट और ये डेट दोनों तो स्वतंत्रता दिवस का डेट कभी आपस में बदलता। अगर स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को इन साल मना तो पूरे जिंदगी का अगस्त को मनेगा। तो यही ना दिया है, अट्ठासी में कह रहा है 15 अगस्त को मना था तो दिन कौन पड़ा था? तो अट्ठासी एक लीप वर्ष है, लेकिन फरवरी को तो क्रॉस कर गया है ना। तो नवासी ये भी एक साधारण बन गया, अट्ठासी भी साधारण और नवासी भी साधारण। तो जब अट्ठासी साधारण है, नवासी भी साधारण, एक दिन जाएंगे तो क दिन बढ़ेगा? एक साल प्रवेश करेंगे तो एक ही दिन बढ़ेगा ना। तो एक दिन बढ़ेगा तो ये दिन बुधवार है, तो अगला साल दिन कौन सा होगा? कौन सा दिन होगा? गुरुवार। क्योंकि ये भी एक साधारण ही हो गया, क्योंकि फरवरी को क्रॉस कर गया है और ये भी एक साधारण ही हो गया। तो ये दोनों के बीच में कहीं अट्ठाईस उनतीस फरवरी मिला है क्या? बोल नहीं रहे। जब उनतीस फरवरी नहीं मिला है तो क दिन बढ़ गया? एक दिन। तो बुधवार में एक दिन जोड़ देंगे तो कौन सा दिन? क्लियर? चार अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को सोमवार था, तो कह रहे तीन नवंबर उन्नीस सौ सतासी को कौन सा दिन होगा? इससे ये पहले का ना है जी, पहले का ना है, ये है सतासी का और ये है कब का? और चार अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी को दिन बता दिया है, कौन सा दिन? तो आप क्या कीजिए ना कि यहां से यहां पहुंचिए, कितना दिन का अंतराल हो रहा है? नवंबर कितने का लगता है? तीस का। आ कौन नवंबर हो गया है? तो नवंबर में सत्ताईस, दिसंबर में बोल नहीं रहे, जनवरी में इकतीस, ये तो एक लीप वर्ष है ना जी, तो लीप है तो फरवरी में उनतीस, अब फरवरी के बाद क्या आएगा? मार्च में इकतीस, अप्रैल में कितना है? चार, चार अप्रैल है ना। ये देखिए, ये है नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, कब अप्रैल तक है। तो हम क्या किए कि नवंबर से चल करके कहां तक आ गए? अप्रैल तक। तो नवंबर है सतासी का और अप्रैल है क्या चीज का? तो हमें अट्ठासी का डेट बत, दिन बता दिया है सोमवार, और सतासी का दिन क्या कर रहा है? तो यानी इससे ये पीछे का दिन है, तो जो भी शेष आएगा तो हम जोड़ेंगे कि घटाएंगे? क्या करेंगे? जब पीछे का रहेगा तो घटाएंगे और आगे का रहेगा तो जोड़ेंगे। तो अभी यहां पर घटाएंगे, बोर्ड पे देखिएगा, सात से भाग देंगे सतरी के इक्कीस, छह बचा। तो चार तीन क्या हो गया? सात। और तीन तीन का हो गया? छह एक सात। कितना बचा जी? तो छह हम इसमें जोड़ेंगे नहीं, बल्कि छह क्या करेंगे? तो छह घटाना चाहे एक जोड़ना दोनों समान चीज होता है। आप सोमवार में से छह घटाएंगे तो वही दिन आएगा, और नहीं तो सोमवार में एक दिन जोड़ेंगे तो भी वही दिन आएगा। यानी दिन कौन सा होगा? कोई दिक्कत नहीं है ना, मंगलवार होगा आंसर। गोलू का जो जन्म है चार अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ है, उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। राजा का जन्म गोलू से छह दिन पूर्व हुआ था। राजा का जन्म जो हुआ है गोलू से कई दिन पहले हुआ है? उस वर्ष स्वतंत्रता दिवस रविवार को था, तो राजा का जन्म किस दिन हुआ था? अच्छा ये बताइए, उस दिन स्वतंत्रता दिवस जो था, उस वर्ष जो स्वतंत्रता दिवस था वो किस दिन था? तो स्वतंत्रता दिवस कब मनाते हैं? पंद्रह अगस्त, थोड़ा ध्यान से समझिएगा, पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे का जो स्वतंत्रता दिवस मना था वो किस दिन मना था? रविवार को मना था। ध्यान से समझिएगा। और कह रहा है कि गोलू का जन्म जो हुआ है अक्टूबर में हुआ है। कब अक्टूबर को हुआ है? चार अक्टूबर को हुआ है, चार अक्टूबर को हुआ है। तो आप बताइए कि जब गोलू का जन्म अक्टूबर में हुआ है, कब अक्टूबर को हुआ है? और राजा का जन्म गोलू से छह दिन पहले हुआ है। क दिन पहले? क दिन पहले? क दिन पहले? छह दिन पहले हुआ है। तो छह दिन पहले हुआ है तो पहले हुआ है तो बड़ा कौन है? राजा ना बड़ा है। छोड़ दो कौन पहले हुआ है, पहले इसका तो जन्म निकाले। किसका जन्म निकाले? ए, किसका जन्म निकाले हम? पहले गोलू का तो जन्म निकाले कि गोलू का जन्म किस दिन हुआ था। आप बता दो, आप अगस्त में हो और आपको आना कहाँ है? अक्टूबर। अरे अगस्त में स्वतंत्रता दिवस मनता है ना। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे को दिन कौन था? स्वतंत्रता दिवस मना था ना। और ये गोलू का जन्म कब अक्टूबर को हुआ है? तो आप अगस्त से अक्टूबर में जाइए ना भाई। तो अगस्त के बाद अगस्त कितने महीने का लगता है? इकतीस का। तो क दिन बचा हुआ है? सोलह। अगस्त में कितना बचा हुआ है? सोलह, क्योंकि अगस्त इकतीस को लगता है जी।
अगस्त के बाद आएगा सितंबर, और सितंबर के बाद आएगा क्या चीज? अक्टूबर। और का अक्टूबर को? तो अब देखेंगे सात से इसमें भाग देंगे तो दो आएगा, सात से इसमें भाग देंगे तो दो आएगा, इसमें तो लगेगा ही नहीं, तो चार चार कितना हो गया? आठ। सात से भाग दीजिए, शेष कितना आया? क्लियर? शेष कितना आया? क्लियर है जी? तो ये बताइए अगस्त से जब आपको अक्टूबर में जाना है तो एक दिन जोड़िएगा कि घटाइएगा? तो कौन सा दिन आ गया? अब सोमवार पे पहुंच गए आप। जन्म हो गया, किसका हो गया? आ गोलू से क दिन पहले उस जन्म हुआ था? राजा का जन्म गोलू से क दिन पहले हुआ था? छह दिन पहले ही ना हो गया था। तो इससे छह दिन पहले जाना है तो छह दिन घटाएंगे ना, बोल नहीं रहे। तो छह दिन घटाइए चाहे एक दिन का कीजिए। तो सोमवार के बाद कौन सा दिन आ जाता है? मंगलवार। कौन सा दिन आता है? मंगलवार। और ये जो जन्म हो गया ये किसका जन्म है? तो राजा का जन्म है, क्योंकि राजा जो है गोलू से क दिन पहले जन्म लिया था। तो जब गोलू लिया है सोमवार को तो राजा छह दिन पहले लिया होगा। सोमवार से छह दिन पहले कौन सा दिन आया था? तो सोमवार में छह दिन घटाइए ना तो एक दिन का कर दीजिए, तो आपका आंसर कौन सा जाएगा? मंगलवार। क्लियर? कोई दिक्कत नहीं है ना? इकतीस अप्रैल 2017 को कौन सा दिन है? शुक्रवार। तो अब कह रहे इकतीस अप्रैल 2019 को कौन सा दिन होगा? बड़ा आसान क्वेश्चन है। आप एक बात बताइएगा, इकतीस अप्रैल 2017 को, 2017 को कौन सा दिन है? 17 को सोमवार है ना। तो जब 17 से 18 में जाएंगे तो क दिन? 2018 से 19 में जाएंगे तो क दिन? बोल नहीं रहे। 17 से 18 में गए तो एक दिन, और एक बार 18 से 19 में गए तो एक दिन, तो एक दिन एक दिन का दिन, तो दो दिन जोड़ दीजिए ना, यहाँ आंसर आ जाएगा। शुक्रवार के बाद दो दिन बताइए, शनिवार और रविवार। आप हैं कहाँ? आपको जाना कहाँ है? क साल का अंतर, बीच में कोई लीप मिला है? कोई उनतीस फरवरी मिला है ना? उनतीस फरवरी अठारह में मिलेगा ना उनतीस फरवरी उन्नीस में मिलेगा, कहीं उनतीस फरवरी मिला तो जब दो साल का अंतराल है तो क साल जोड़ देंगे। सत्रह से अठारह के लिए एक ले लिए और एक अठारह से, तो दो साल जोड़ दिए तो कौन सा दिन आ गया? रवि। क्लियर है ना? आप सभी लोग इधर आ जाओ तो, हाँ इस बेंच पे आप भी इधर आ जाइए, इधर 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 ये वाला पे, चाहे आप वहीं रहिए ना, आप वहीं रहिए, आप, आप, आप लोग भी आ जाइए।
अब यहां देखेंगे 8 मई 2013 को बुधवार था, तो बताओ 8 मई 2015 को कौन सा दिन होगा? 2013 से, थोड़ा ध्यान से समझेंगे, अभी हम 2013 से 14 में जाएंगे तो का दिन बढ़ेगा ना, 13 लीप वर्ष है ना 14 लीप वर्ष। इसके बाद 2014 से 15 में जाएंगे तो का दिन, देखिए इसको लिया जाता है, 13 को लिए, 14 को लिए, 15 को लिए हैं क्या? क्योंकि ये दे रहा है 13 से 14 के लिए रिजल्ट, और ये दे रहा है 2014 से किसके लिए दे रहा है, तो दो, दो साल दे ना दिया, तो एक दिन एक दिन का दिन जुड़ जाएगा, तो दो दिन जुड़ेंगे तो कौन सा दिन आ जाएगा? अब आप ये मत सोचिए कि सर 15 को नहीं लेना है, इसको लेना ही नहीं है। आप ले लिए 13 से 14 और 14 से, तो ये 14 से 15 है का ना रिजल्ट दिया है, तो जब 15 बीतता तब ना 15 से 16 लेते आप, तो आपका दो दिन, तो दो दिन में कौन सा दिन आ जाएगा? शुक्रवार। तो ऐसा मत सोचिएगा सर 13 ले लिए, 14 ले लिए, 15 तो लिए नहीं रहे। आप इसे पूछेंगे कि 13 से 15 के बीच कई साल का अंतर है, तो आप बताओगे ना 2 साल। तो एक बार या अगर ओरिजिनल देखा जाए तो हम तो ऐसे लिखते 2013 से, तो टाइम पास करते ना 2014 एक दिन, आप फिर लिख दे 2014 से 2015 एक दिन, तो एक दिन एक दिन का दिन हो गया, ऐसे ही ना लिखते। तो हम इसी को लिख दिया 13 में एक दिन, एक बार क्या में 14 में, आखिरी नहीं लिखे, कोई दिक्कत नहीं है ना। थोड़ा ध्यान से समझेंगे ना। क जनवरी है 2016 और ये पूछा है 19 जनवरी 2000, तो बताइए 2016 ले लेंगे, ये सही बात है, इसको तो लेंगे नहीं क्योंकि ये कैसा वर्ष है। अगर ये लास्ट में अगर लीप मिल जाएगा तो हम आपको उपाय बताएंगे, अगर साधारण होगा तो उसको काट दीजिए, ठीक है ना। साधारण होगा तो काट देंगे, लीप होगा तो हम उपाय बताएंगे आपको कैसे करना है। अब बताइए 16 में क दिन लेंगे, क्यों लेंगे 2 दिन? क्योंकि इसके बीच में फरवरी मिलेगा और वो भी कितने का मिलेगा, क्लियर है ना। 2017 कौन सा वर्ष है, साधारण ना, बोल नहीं रहे, साधारण में कितना, 18 को लेंगे नहीं लेंगे, तो 2 1, तो मंगलवार में 3 दिन जोड़ दीजिए, कौन सा दिन होगा? मंगलवार में 3 दिन जोड़िए, कौन सा दिन होगा? कौन सा होगा जी? शुक्रवार होगा। चलिए ठीक है, बहुत मजा आएगा बनाने में। देखो सबसे पहला काम करेंगे ना, ये 2022 से साधारण है, साधारण है ना, ए साधारण है तो इसको पहले काट दीजिए। कब? जब साधारण रहेगा। अब चलो, ये कब मार्च है? तो 2020 के लिए एक लिखेंगे कि दो? एक लिखेंगे। क्वेश्चन पूछेंगे क्यों एक लिखिएगा, क्या बताइएगा? क्योंकि फरवरी को क्या कर गया है, जब पार कर गया तो एक लिखे, अगर नहीं पार किया रहता तो। अच्छा अब बताइए 2021 के लिए क्या लिखिएगा? एक, क्योंकि 21 से कैसा वर्ष है, कैसा है? क्या 22 भी लिखेंगे? 22 को काट देंगे ना, क्योंकि ये भी तो वही ना दे रहा है, 20 से 21 और 21 से, तो क दिन दिया, आ दो दिन जोड़ देंगे तो कौन सा दिन आएगा? कोई दिक्कत नहीं ना है। आप मंगलवार में दो दिन जोड़िए, बृहस्पतिवार आ जाएगा, आंसर तैयार हो गया। आप लोगों के लिए बनाइएगा। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में गणतंत्र दिवस शुक्रवार को मनाया गया था। कब मनाया गया था? छियानवे में शुक्रवार को मनाया गया था। तो कह रहा है 2000 में यह 2000 को स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया जाएगा? भाई गड़बड़ बात है। यहां पर गणतंत्र दिवस का चर्चा कर रहा है और यहां पर एक जगह गणतंत्र दिवस का चर्चा कर रहा है, जबकि एक जगह क्या कर रहा है, स्वतंत्र दिवस का चर्चा कर रहा है। तो करे कि उन्नीस सौ छियानवे में गणतंत्र दिवस शुक्रवार को मनाया गया था, तो वर्ष 2000 में स्वतंत्र दिवस कब मनाया जाएगा? स्वतंत्रता दिवस। गणतंत्र दिवस होता है 26 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। कौन सा दिन था जी? शुक्रवार था।
तो कह रहा है कि 2000 में स्वतंत्र दिवस यानी 15 अगस्त, 15 अगस्त, 15 अगस्त 2000 को कौन सा दिन होगा, यही ना पूछ रहा है हमसे। 15 अगस्त 2000 को कौन सा दिन होगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो हम सबसे पहले ये निकालेंगे कि 26 जनवरी 2000 को कौन सा दिन होगा। अगर ये निकाल देंगे जनवरी में तो फिर हम जनवरी से कहां चले जाएंगे, जनवरी से कहां चले जाएंगे। लेकिन कब, जब जनवरी निकालेंगे तो ये दोनों ही डेट समान हो गया, निकालना बड़ा आसान हो जाएगा। अभी हम छियानवे में हैं, कहां आ जाएंगे? लेकिन 2000 का गणतंत्र दिवस नहीं पूछ रहा है, 2000 का क्या पूछ रहा है? तो हमारा देश जो स्वतंत्र हुआ था 15 अगस्त को ना, तो अभी हम निकालेंगे पहले गणतंत्र कि 2000 में जो गणतंत्र वाला दिन था कौन सा दिन था, फिर गणतंत्र से हम कहां चले जाएंगे, स्वतंत्र। किसी को कोई दिक्कत? तो अब आ जाइए, छियानवे के लिए क्या लेंगे, बोर्ड पे देखना भाई, छियानवे के लिए क्या लेंगे तो दो लेंगे, छियानवे के लिए दो लेंगे क्योंकि छियानवे एक कैसा वर्ष है। छियानवे के बाद संतानवे के लिए क्या लेंगे, एक, अंठानवे के लिए क्या लेंगे, एक, निन्यानवे के लिए क्या लेंगे, एक, और 2000 को नहीं लेते हैं, बताए है ना, 2000 को नहीं लेंगे, 2000 को लेंगे, ये लीप है फिर भी नहीं लेंगे। लेते कब? जब ये फरवरी को क्रॉस किया रहता, और वो भी फरवरी को क्रॉस करता ना आखिरी, तो एक लेते केवल, दो भी नहीं लेते। कितना लेते? अगर साधारण होगा तो काट देना है, लीप होगा तो थोड़ा देखना है कि फरवरी को क्रॉस किया है कि नहीं। मान लीजिए फरवरी को क्रॉस करता तो 2000 में क दिन ले लेते, क्लियर ना। अब देख लो भाई, क्योंकि अब देखो हम काट दिए छियानवे के लिए दो, संतानवे एक, अंठानवे एक, निन्यानवे क्या ले लिए, एक, क्लियर है ना। अभी हम क्या निकाल रहे हैं, इसका गणतंत्र दिवस और इसका गणतंत्र दिवस, दोनों का गणतंत्र दिवस निकाल रहे हैं, तब इसका स्वतंत्र निकालेंगे। तो हमारा रिजल्ट आ गया दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक, यानी यहां से आप पांच दिन जोड़ दीजिए, शुक्र में पांच दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आएगा, ये दिन जो आ गया बुधवार का दिन आ गया। फिर भी अभी आपका आंसर नहीं हुआ है, बुधवार आया है फिर भी आंसर नहीं हुआ है। आपको 26 जनवरी 2000 आपका ये कौन सा दिन है, तो गणतंत्र दिवस जो मनेगा ना, जो गणतंत्र दिवस 2000 में मनेगा वो बुधवार को, लेकिन आपसे गणतंत्र नहीं पूछ रहा है, आपसे क्या पूछ रहा है, तो स्वतंत्रता दिवस का अगस्त को मनता है जी, क को 15 अगस्त को, तो जनवरी में 26 दिन हो गया, तो अभी जनवरी का क दिन बचा हुआ है, पांच दिन, जनवरी का पांच दिन बचा हुआ है। फरवरी जो पड़ेगा लीप वर्ष पड़ेगा, 2001 लीप वर्ष है तो फरवरी 29, मार्च 31, अप्रैल 30, मई 31, जून आपका पड़ेगा 30, जुलाई 31 और अगस्त में कब अगस्त को जाना है? 15 अगस्त, 15 ही अगस्त जाना है ना। तो यहाँ तो 5 सही है, यहाँ 1 सही है, यहाँ 3 सही है, यहाँ 2 सही है, यहाँ 3 सही है, यहाँ 2 सही है, यहाँ 1 सही है और यहाँ भी कितना सही है? 1। तो आप देखेंगे 2 2 4 4 3 कितना हो गया? 7, 5 1 के 6 और 6 1 कितना हो गया? 7, 1 3 यहाँ बचा हुआ है और 1 यहाँ बचा हुआ है, 3 1 कितना बचा? 4। तो अभी 4 शेष बचा हुआ है, तो जब बुधवार से 4 दिन जाएंगे तो कौन सा दिन बचे बने, बनेगा? यहां पर सॉरी थोड़ा ध्यान से समझिएगा भाई, एक बार फिर से थोड़ा ध्यान से समझिएगा, जगह नहीं है इस वजह से थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, आराम से समझेंगे एक बार फिर से। अब देखेंगे ना, जनवरी में कितना दिन, फरवरी में, मार्च में 31, अप्रैल में 30, मई में 31, जून में, जुलाई में और अगस्त में कितने तारीख को जाना है? 15। तो 7 से 1 होगा ना, यहाँ पे 3 होगा, यहाँ पर 2 होगा, यहाँ पर 3 होगा, यहाँ पर 2 होगा, यहाँ पर 3 होगा, यहाँ पर 1 होगा और यहाँ पर क्या होगा? 5। तो आप देखिए ये 2 और ये 5 कैंसिल हो गया, 5 2 7, ये 3 और ये 3 और 3 और 3 6 1 7। अब बचा 3 2 5 5 1 6, यानी 6 दिन जोड़ना पड़ेगा। यहाँ 6 शेष आया। तो बुधवार में जब 6 दिन जोड़िएगा और चाहे एक दिन घटा दीजिए, यानी दिन जो आएगा वो कौन सा दिन आएगा? मंगलवार आएगा, क्योंकि ये तो बताना आपको सिखा दिए थे। अब जब 26 जनवरी में है तो अगस्त में जा सकते हैं, आपका शेष 6 दिन बचा तो बुधवार में 6 दिन जोड़ दीजिएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा? मंगलवार। तो आपका राइट आंसर जो बनेगा वो कौन सा दिन बनेगा? मंगलवार। कोई दिक्कत नहीं है ना, आपका राइट आंसर मंगलवार होगा। ये पहले बताइए साधारण है कि लीप? तो साधारण होगा तो इसको पहले ही काट दीजिए। कब? जब साधारण रहेगा, हटाइए। उन्नीस सौ संतानवे में आप हैं, क जनवरी को, और आपको जनवरी है ना, और आपको क जनवरी को पूछ रहा है, क फरवरी को पूछ रहा है। बोर्ड पे देखिएगा, पहले आप 15 जनवरी को निकाल दीजिए। 15 जनवरी आप निकाल लेंगे, उन्नीस सौ दो हजार छह को कौन सा दिन होगा ये पहले आप निकाल लीजिए, ठीक है। क जनवरी को निकाले, 15 जनवरी 2000 किसको? 6 को। कौन सा दिन है ये निकाल दीजिए, क्योंकि 15 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को कौन सा दिन दिया है? बुधवार। तो आप पहले निकालिए 15 जनवरी 2006 को कौन सा दिन होगा, क्लियर। तो अब देखेंगे संतानवे के लिए क्या लेंगे? एक, अंठानवे के लिए एक। निन्यानवे के लिए दो हज़ार तो एक लीप वर्ष है ना जी, अरे दो हज़ार तो लीप वर्ष है ना, तो इसके लिए क्या लीजिएगा? दो, बीच में पड़ गया ना दो हज़ार, तो दो हज़ार एक के लिए क्या लेंगे? एक। दो के लिए क्या लेंगे? दो। दो हज़ार तीन के लिए छोड़ा और ऊपर से लिखते हैं ना, उन्नीस सौ संतानवे के लिए बताइए एक, अंठानवे के लिए एक ना, उन्नीस सौ निन्यानवे के लिए एक, दो हज़ार के लिए दो, बीच में पड़ गया है, दो हज़ार एक के लिए एक, दो हज़ार दो के लिए एक ना, दो हज़ार तीन के लिए, दो हज़ार चार के लिए लीप वर्ष है ना तो दो लेंगे, दो हज़ार पाँच के लिए एक लेंगे ना, और ये लास्ट में कौन है तो उसको तो नहीं लेंगे, लास्ट वाला को नहीं लेते। अब जोड़िए दो दो एक तीन, तीन दो पाँच, पाँच एक छः, छः एक सात, सात एक आठ, आठ दो दस, दस एक ग्यारह में किससे भाग देंगे? सात से। कितना बचा शेष? कभी भी सात से बड़ा होगा ना, कभी भी सात से बड़ा होगा ना तो तुरंत उसमें चार सात से भाग दे देना है, लेकिन कब? जब सात से बड़ा होगा। कितना शेष बचा है? यानी इसमें चार दिन जोड़ दीजिए, बुधवार में चार दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आएगा? बुधवार के बाद बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। ये जो दिन हो गया ना, कौन सा दिन हो गया? रविवार हो गया ना, रविवार। लेकिन ये दिन आपको नहीं बताना है, आपको पंद्रह फरवरी बताना है दो हज़ार छह। नहीं तो जब जनवरी निकाल दिए तो फरवरी में नहीं चले जाइएगा, बोल नहीं रहे। जनवरी में क दिन बचा है? सोलह। अब फरवरी में क तारीख को जाना है? पंद्रह। तो सोलह पंद्रह कितना? इकतीस में सात से भाग देंगे तो कितना? अब तीन दिन और जोड़ दीजिए, किसमें? रविवार में। तो तीन दिन रविवार में जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आ जाएगा? गुरुवार। नहीं आ जाएगा? सोमवार, मंगलवार, बुध, सॉरी कौन सा दिन आ जाएगा? जब तीन दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आ जाएगा? बुधवार आ जाएगा। ये आपका आंसर बन जाएगा, कहीं ना कहीं बुधवार दिया होगा। आंसर क्या जाएगा? बुधवार। तो पहले उस साल में प्रवेश कर जाइए और उस साल में प्रवेश करने के बाद फिर आप उस दिन को निकाल दीजिएगा, तो सबसे आसान होगा आपका दिन निकालना, कोई दिक्कत नहीं है ना। एक बार फिर से अगला क्वेश्चन है, देखिएगा यहाँ पे 36 के बारे में हम लोग क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, बनाएंगे 36 को। करें 5 मई 1906 को शनिवार था, तो बताइए 10 मार्च 1904 को कौन सा दिन होगा। पहला एक काम आप करेंगे, 5 मई 1906, तो आप भी बनाइए 5 मई, 5 मई और आप बनाइए 1904। क्या बनाएंगे? 5 मई 1904। ये 5 मई 1906 शनिवार दिया है, आप निकालिए पहले 5 मई 1904 को कौन सा दिन होगा। तो आप 4 से 6 में जाइए, तो जब 4 से 6 में जाएंगे तो एक 1904 के लिए आप एक लेंगे। बोलेंगे क्यों सर, ये तो लीप वर्ष है। लीप वर्ष है, लेकिन ये 1904 ना 5 मई के दिन फरवरी को क्या कर गया है? पार कर गया है। किसको पार कर गया है? किसको पार कर गया है? फरवरी को पार कर गया है। अब 1905 के लिए क्या लेंगे? तो एक लेंगे। 1906 तो कभी लेते नहीं, आपको सिखाए थे। कितना दिन आ गया जी? दो दिन। ये छह है और आपको चार में निकालना है तो दो दिन जोड़ेंगे नहीं, बल्कि दो दिन क्या कर देंगे?
तो दो दिन शनिवार में से घटाएंगे तो कौन सा दिन आएगा? गुरुवार आ जाएगा। कौन सा दिन आएगा? अब आपका दिन 1904 में आप आ गए, 1904 का एक दिन कोई निकाल दिए, हाँ, लेकिन 1904 का आप 5 मई निकाले हैं, लेकिन क्वेश्चन में 5 मई नहीं पूछा है, क्या पूछा है? तो 10 मार्च भी अब निकाल लीजिए ना, जब 1904 में आ गए तो कुछ भी 1904 का निकाल सकते हैं। 10 मार्च 1904 का कौन सा दिन होगा ये आपसे पूछा जा रहा है, ये फाइनल आंसर है। तो जब आप 1904 में आ गए तो 1904 में आगे का पूछे चाहे पीछे का पूछे आप निकाल सकते हो। ये देखो मई का दिया है, मार्च का पूछ रहा है, आपको पीछे जाना है, पीछे जाना है तो घटाना है। अब क्या करोगे ना कि मार्च से लेकर के मई तक कितने दिन का डिफरेंस आया शेष निकालोगे। कहां से? तो मार्च से मई तक। तो मार्च लगता है कितने दिन का भाई? तो मार्च लगता है 31 का, तो 21 बचा हुआ है। अप्रैल 30 बचा हुआ है, मई में 5 बचा हुआ है क्योंकि 5 ही मई तक निकालना है ना। अब देखेंगे ये 7 से भाग देंगे तो 0, यहाँ 7 से भाग देंगे तो 2 और यहाँ 5 आ जाएगा, तो 5 2 कितना हो जाएगा 7, और 7 में 7 से भाग देंगे तो 0, यानी 0 आ गया, मतलब ये भी दिन कौन सा दिन होगा? अगर कुछ आया होता 1 2 तो हम जोड़ते नहीं, क्या करते? घट, क्योंकि ये मई का दिन है, हमको मार्च में आना है, पीछे जाना होता है तो घटाते हैं और आगे जाना होता है तो क्या करते हैं? अगर एक भी बचा होता तो हम गुरुवार में से एक घटाते, जोड़ते नहीं। अगर कहीं भी अगर आपको पीछे जाना होगा तो घटाइएगा और आगे जाना होगा तो क्या कीजिएगा? जोड़िएगा। तो नोट कर लेंगे यहाँ पे, आगे फिर क्वेश्चन बता रहे हैं। <clears throat> देखेंगे क्वेश्चन बोला है 1 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को शुक्रवार था, तो कह रहा है ना 1 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को शुक्रवार था, तो 1 मार्च 2000 को, ये बताइए भाई लीप वर्ष है कि नहीं है? साधारण होगा तभी काटना है, लीप है तो नहीं काटना है, याद रखिएगा। तो अभी देखिएगा संतानवे के लिए हम तो 1 लिख देंगे, लिखेंगे ना। अंठानवे के लिए क्या लिखेंगे? 1। निन्यानवे के लिए क्या लिखेंगे? याद कीजिए हम इसको काट देते थे, लेकिन कब? जब साधारण रहता था। ये 2001 लीप है और लीप के साथ साथ कब मार्च है? कब मार्च है? तो ये फरवरी से गुजर चुका है ना, फरवरी से पहले नहीं है, फरवरी को क्या कर गया है? आज जब भी फरवरी को पार कर जाएगा ना तो एक बात हमेशा ख्याल रखिएगा कि यहां भी लेना पड़ेगा, लेकिन कब को लेना पड़ेगा? जब साधारण था तो काट दे रहे थे, यानी 28 मतलब सच्चा उक 28 जीरो, और जब 29 से होकर गुजरेगा तो सच्चा उक सचौक क दिन शेष बचेगा? तो बस इस आखिरी पर ख्याल रखिएगा, अगर लीप रहेगा और फरवरी को क्रॉस किया रहेगा तो इसको काटना नहीं है, इसको भी लेना है, लेकिन कितना लेना है, कितना लेना है? तो अभी आपका आ गया एक दिन, दो दिन, तीन दिन और का दिन, चार दिन। तो इस शुक्रवार में चार दिन जोड़ दीजिए, आपका दिन आ जाएगा शनिवार, रविवार, सोमवार और मंगलवार। मंगलवार आएगा तो आपका आंसर क्या जाएगा, मंगलवार। अभी रुक जाइए, आपका क्लियर हो जाएगा। ये हम दिए है ना, तो उन्नीस सौ संतानवे से अंठानवे का लिस्ट दे दिए हैं, आपका एक आएगा, ठीक है ना। ये अगला ये वाला है संतानवे वाला जो लिखे, इसके बाद अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक कोई लीप पड़ेगा जी, कोई फरवरी पड़ेगा इसमें? बोल नहीं रहे। फरवरी तो पड़ेगा लेकिन लीप वाला फरवरी पड़ेगा, उनतीस वाला इसमें भी नहीं पड़ेगा। अगला उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर के दो हजार तक भी अगर लेंगे, कहां तक, तो एक ही होगा। क्यों? संतानवे से अंठानवे, अंठानवे से निन्यानवे, निन्यानवे से का हजार, दो हजार। अब देखेंगे, लेकिन दो हजार में कम मार्च को है, तो यहां आप जब एक मार्च अगर यहां से हम बोल दिए एक मार्च, एक मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे से, तो आप आगे जा रहे हैं। अब फिर कहां तक जाना है, एक मार्च तक जाना है, तो बीच में फरवरी मिलेगा कि नहीं, बोल नहीं रहे। तो यहां तो एक एक दिन आया, जब यहां फरवरी मिल गया तो यहां का दिन आएगा, तो एक दिन, एक दिन, दो दिन, दो दिन मिल के का दिन। तो इसी के लिए हम यहीं पर समझा दिए, इतना क्या करना है कि जब लीप मिलेगा तो यहां दो दिन आने के पीछे कारण हो गया कि दो हज़ार में जा रहे हैं तो फरवरी को क्रॉस करके जा रहे हैं, एक मार्च को जा रहे हैं, तो जब फरवरी मिला होगा तो वहां उनतीस मिला होगा, और जब वहां उनतीस मिलेगा तो एक दिन नहीं बढ़ेगा, क दिन बढ़ेगा। तो आपका आंसर चार आ गया, चार करके ये टिक कर देंगे। रुक जाइएगा, कहां जाएंगे, अट्ठाईस जून उन्नीस सौ, और ये है क्या चीज, दो हजार। आपको जाना कहाँ है, उन्नीस सौ, बोल नहीं रहो, उन्नीस सौ पांच में जाना है। और ये आपका जो है ना दो हजार क्या है, तीन है, और आपको जाना क्या है, पांच में। अट्ठाईस जून दो हज़ार तीन को बुधवार है, सॉरी बारह जून, जून दो हज़ार तीन को बुधवार हो तो अट्ठाईस जून उन्नीस सौ पांच को कौन सा दिन होगा? आप बताइए कि उन्नीस सौ पांच है तो दो हज़ार में पचासी पंचानवे का अंतर आया, बोल नहीं रहे। आप ऐसे भी घटा लो ना, दो हज़ार तीन में से और कितना उन्नीस सौ पांच को घटा लो, तो कितना होगा यहाँ, ए, तेरह तो आठ हो गया ना, नौ, कितना हो गया अंठानवे में कितने लीप मिलते हैं। अब अंठानवे का लीप निकालना होगा क्योंकि इस साल से इस साल का जो अंतर है क साल का है, बोल नहीं रहे, तो अंठानवे दिन तो बढ़ेगा घटेगा ना, दोनों का अंतर अंठानवे दिन, लेकिन बीच बीच में जहां लीप बढ़ा होगा वहां क दिन, तो इसका लीप निकालेंगे, इसका लीप, इसका लीप निकाल रहे हैं अंठानवे का लीप, तो पहले तो अंठानवे फिर अंठानवे का लीप, तो चार दूनी आठ, और ये हो गया आठ, तो ये आठ छचौ छचौ के सोलह, चार दूनी आठ तो ये अठारह ना हो गया, चौबीस को लीप मिल गया, तो चौबीस को लीप जोड़ दीजिएगा, एक सौ कितना हो गया, आठ चार बारह, बचा पांच, सात पांच बारह होता है, बावन हो गया, ससते शेष कितना बचेगा। अब देखिए ये एक बड़ा दिन, ये आगे का दिन है, 2003 का है और 1904 का, 2003 का है और पूछ कब का रहा है, 1905 का पूछ रहा है, 2003 का है 1905 का पूछ रहा है, तो आगे जाना है कि पीछे, बोल नहीं रहे, आगे जाना है कि पीछे, आगे जाना है कि पीछे, बताइए कहाँ जाना है, पीछे जाना है ना। तो अब देखेंगे आगे जाना है कि पीछे, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। ये 2003 का दिया है और 1905 का हमें क्या कर रहा है, पूछ, पूछ रहा है, तो हमको आगे जाना है या पीछे जाना है। तो पीछे जाना है तो याद रखिएगा 12 जून का आएगा, 12 जून और दो उन्नीस सौ पांच का आएगा, लेकिन कब, जब इसमें से 3 दिन घटाएंगे, कब दिन घटाना पड़ेगा, क्योंकि ये आगे का है पूछ, पीछे का पूछ रहा है, लेकिन ये वाला डेट जो है ना इसका और इसका दोनों समान होना। तो अभी हमारा आएगा 12 जून 1905 को कौन सा दिन होगा, तो 3 दिन घटाएंगे, तीन दिन तीन दिन घटाएंगे, तीन दिन क्या करेंगे, घटाएंगे। अब 3 दिन घटाएंगे बुधवार में से तो कौन सा दिन आएगा आप लोग बताइए। एक दिन घटाएंगे तो मंगलवार, एक दिन और घटाएंगे तो सोमवार, एक दिन और घटाएंगे तो र-, तो ये रविवार का दिन हो गया। कौन सा दिन हो गया? लेकिन भाई ये दिन तो नहीं ना पूछा है आपसे, क जून पूछा है और आप हैं क जून में, तो आपको 28 जून में जाना है। तो बताइए आगे जाना है कि पीछे, कितना दिन आगे जाना है भाई, क दिन आगे जाना है? तो 16 में 7 से भाग दीजिए, 7 दूनी के, तो 2 दिन आगे जाना है, तो रविवार में 2 दिन जोड़िए, मंगलवार और बुधवार। तो इसका राइट आंसर जो बनेगा वो कौन सा दिन बनेगा, बुधवार। अरे रविवार में 2 दिन जोड़ेंगे तो मंगलवार आप ही लोग ना बोले हो, कौन सा दिन बनेगा, मंगलवार। कौन सा दिन बनेगा जी, मंगलवार। लेकिन क दिन जोड़ेंगे तो, क्योंकि इस डेट से ये डेट 16 दिन ज्यादा है, 16 में 7 से भाग देंगे तो शेष कितना आएगा, 2। तो रविवार में 2 दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आएगा, मंगलवार। तो आपका आंसर इस क्वेश्चन का जो जाएगा वो कौन सा दिन जाएगा, तो मंगलवार जाएगा।
दस मार्च, अगला क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। दस मार्च दस मार्च अठारह सौ अठारह सौ बारह को बुधवार हो तो पंद्रह अगस्त अठारह सौ निन्यानवे को कौन सा दिन होगा? तो 10 मार्च जो है, यहां पर ध्यान से समझिएगा, तो आपका डेट जो निकालना है 10 मार्च को ही पहले निकालना है, पहला काम, क्योंकि ये 10 मार्च दिया है तो आपका 10 मार्च को ही निकलेगा अठारह सौ निन्यानवे में। आप 10 मार्च को ही पहला काम करेंगे, इसके बाद इसका रिजल्ट आ जाएगा, तब आप कहाँ जाएंगे? अगस्त में। तो आप सबसे पहले कीजिए अठारह सौ निन्यानवे में से अठारह सौ बारह को क्या कर दीजिए, माइनस, तो सात और यहां पर हो जाएगा आठ, यह तो कैंसिल आउट हो जाएगा। कितना हुआ जी? सत्तासी। सत्तासी का लिप निकालिएगा, लिप का साल पे आता है तो चार दूनी आठ और चार एकम चार, इक्कीस। अब आप सत्तासी में इक्कीस को जोड़ दीजिए तो सात एक आठ हो गया, आठ दो कितना हो गया दस, और इसके बाद इसमें क से भाग दे दीजिए सात, तो सात एकम सात और तीन दे दिया तो सात पाँचे पैंतीस, कितना बचा जी? ये आपका बारह का है और ये नवासी का है, आगे जाना है तो इसमें तीन दिन का कर देंगे, जोड़ देंगे। तो जब तीन दिन बुधवार में जोड़ेंगे तब बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार, कौन सा दिन आएगा? तो ये दिन जो आपका आ गया, कौन सा दिन आ गया? शनिवार। लेकिन भाई इस डेट को नहीं बताना है आपको, यही बताना है, पंद्रह अगस्त को बताना है आपको, पंद्रह अगस्त को बताना है, लेकिन साल समान होना चाहिए, उन्नीस अठारह सौ निन्यानवे ही है। तो आप मार्च से अब आप अगस्त में आइए और फिर यहां नया आंसर लाइए। तो मार्च में बचा है अप्रैल तीस को लगेगा, मई इकतीस को लगेगा, जून तीस को लगेगा, जुलाई इकतीस को लगेगा, और का अगस्त में जाना है पंद्रह अगस्त। तो यहाँ जीरो, यहाँ दो, यहाँ तीन, यहाँ दो और यहाँ तीन और यहाँ पर एक, तीन तीन छह और छह एक सात, दो दो कितना बचा? तो आप शनिवार में चार दिन जोड़ दीजिए, तो शनिवार में जब चार दिन जोड़िएगा तो रविवार, सोमवार, मंगलवार और कौन सा दिन आ जाएगा आपका? जो आंसर जाएगा वो आंसर आपका होना चाहिए बुधवार। कहीं ऑप्शन में है? बोल नहीं रहे कहीं बुधवार आपका आंसर जो जाएगा बुधवार जाएगा, टाइप गलत हो गया है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। आंसर आपका हमेशा बुधवार ही जाएगा, आपका आंसर बुधवार होगा, जो आपके ऑप्शन में नहीं है। आप इसको घर पे मोबाइल से आप निकाल कर भी चेक कर सकते हो। दस मार्च का एक दिन निकाल लेना, जो दिन आएगा बुधवार, अगर ये है दस मार्च को तो आप नवासी में चले जाना, पंद्रह अगस्त को भी एकदम गारंटी है कि बुधवार ही आएगा। यानी ये डेट और करें आठ जून कह रहा आठ जून उन्नीस सौ संतावन, आठ जून सॉरी अठारह सौ संतावन का जून? आठ जून अठारह सौ संतावन को रविवार हो तो कह रहा है छह जनवरी उन्नीस सौ को कौन सा दिन होगा? थोड़ा ध्यान से समझिएगा। उन्नीस सौ में से आप किसको घटाओगे? अठारह सौ संतावन को घटा दोगे, कितना आएगा? तिरालीस। यहां तिरालीस आ गया। अब आपको सबसे पहले आठ जून निकालना है, आठ जून निकालना है आपको पहले आठ जून निकालना है और वो भी उन्नीस सौ का डेट निकालना है, कौन सा दिन होगा। ये सबसे पहला काम कीजिए, क्योंकि यहाँ आठ जून दिया तो आप भी पहले आठ जून निकालिए ताकि आप उन्नीस सौ में प्रवेश कर जाइए। जब उन्नीस सौ में प्रवेश कर जाइएगा तो उन्नीस सौ का कोई भी दिन पूछे, जनवरी फरवरी कुछ भी पूछे तो आप क्या कर सके, निकाल सके। अब देखेंगे यहां पर क्या आया, तिरालीस साल का अंतर आ गया और तिरालीस के कितने लीप ईयर आ गए, तो दस आ गए। जब ये दोनों को आपस में हम जोड़ेंगे तो ये होगा तिरपन, और तिरपन में सात से क्या करेंगे, भाग। तिरपन में सात से भाग देंगे तो शेष कितना आएगा, दो, चार आएगा ना। तिरपन में जब सात से भाग देंगे तो शेष कितना आएगा, चार। इसी के साथ काम करना है। संतावन का है, आपको उन्नीस सौ में जाना है, आगे जाना है, तो इसमें चार दिन जोड़ देंगे। तो जब रविवार में चार दिन जोड़ेंगे तो कौन सा दिन आ जाएगा, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार आ जाएगा ना। तो ये दिन जो आ गया गुरुवार का दिन आ गया। अब आप यहां से क्या कीजिएगा ना कि अपने जो डेट पूछ रहा है, चार जनवरी पूछ रहा है आपसे, चार जनवरी में आप जा सकते हैं, उन्नीस सौ में कौन सा दिन था। सबसे पहला काम है कि ये जून का दिया है, जनवरी में जाना है, तो जो भी शेष आएगा उसको जोड़ना नहीं होगा, उसको क्या करना होगा, घटाना होगा। तो अब जनवरी से यात्रा जून तक का करते हैं, जनवरी लगता है इकतीस को, तो इकतीस को जब जनवरी लगता है तो छह दिन हो चुका है, अभी कितना दिन बचा है, पच्चीस। फरवरी में अट्ठाईस लिखेंगे क्योंकि उन्नीस एक साधारण वर्ष है, क्योंकि उन्नीस सौ में शताब्दी वर्ष में बताए थे कि चार सौ से भाग लगना चाहिए, तो उन्नीस सौ में चार सौ से भाग लगने वाला नहीं है, तो उन्नीस सौ एक साधारण वर्ष है, साधारण है इसीलिए अट्ठाईस लिए हैं। फरवरी के बाद आ गया मार्च, मार्च के आ गया अप्रैल, अप्रैल के बाद मई, और मई के बाद क्या आ गया जून। कितने जून को जाना है, तो यहाँ सतीरी के इक्कीस होता है, यहाँ शेष चार बचा, यहाँ जीरो बचा, यहाँ तीन बचा, यहाँ दो बचा, यहाँ तीन बचा और यहाँ एक बचा। तो ये चार और ये तीन कितना होता है, सात। यहाँ तीन दो पांच और एक कितना होता है, छह। हम आपको पहले ही बताते थे ये पहले का दिन है तो छह दिन घटाना होगा और नहीं तो एक दिन क्या करना होगा, जोड़ना होगा। तो जब छह दिन घटाइएगा एक दिन जोड़िएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा, आपका आंसर शुक्रवार जाएगा। कहीं ऑप्शन में शुक्रवार दिख रहा है, यही आपका राइट आंसर होगा, यही आपका राइट आंसर होगा शुक्रवार। चलेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे ना।
सबसे पहला काम क्या है, आप हैं पंचानवे में, सॉरी आप हैं कितना में, पचपन में, और आपको जाना है कहाँ, तिरानवे में। तो आप पहले तिरानवे में चले जाओ ना भाई। तो आप लिख लो, आप आठ अगस्त है ना, तो आप आठ ही अगस्त में जाओगे। पहला काम तो यही होगा कि आप आठ अगस्त में चले जाओ। और कब चले जाओगे, उन्नीस सौ कहाँ, तिरानवे में चले जाओ। इसके बाद तिरानवे का कोई भी दिन पूछे आप क्या कर सकते हो, तिरानवे का आठ अगस्त नहीं पूछा है आपसे, अक्टूबर पूछा है, नवंबर पूछे, जनवरी। पहले आप तिरानवे में प्रवेश कर जाओ सेम डेट में। इसका सेम डेट कितना है, पंचा उन्नीस सौ पंचानवे का कितना, उन्नीस सौ पचपन का कितना है, बोल नहीं रहे। और पचपन वाला से आप चले जाइए आठ अगस्त को, लेकिन क्या में चले गए, तो उसके बाद तिरानवे का कोई भी डेट पूछेगा तो आप आंसर क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं। अब रुक जाइएगा, तिरानवे में से उन्नीस सौ पचपन को घटाइए, कितना आ गया, आठ, और ये दे दो, कितना आ गया, ये दे दिया ना एक इसको, तो कितना बचा है, तीन ना, अड़तीस ना। अब अड़तीस को हो गया, अड़तीस का लीप पहले निकाल लो, इसका लीप निकाल लो नौ। तो आप कहोगे ना कि अड़तीस प्लस नौ, बोल नहीं रहे, अड़तीस प्लस नौ कितना होता है भाई, सैतालीस में किससे भाग देंगे, सात से, सात छक, तो शेष कितना आएगा, पांच। तो आप पांच दिन जोड़ दीजिए, क्योंकि आपको पचपन से जाना है तिरानवे में, तो किसमें, मंगलवार में पांच दिन जोड़िए, चाहे दो दिन का कीजिए घटाइए, कौन सा दिन आ जाएगा, आप रविवार में आ गए, ठीक है ना। आप तिरानवे में तो प्रवेश कर गए ना, फिर तिरानवे में आप आठ अगस्त में तो चले गए ना, लेकिन तिरानवे में आपका डेट पूछा है इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर बोला है, इकतीस अक्टूबर कितना, उन्नीस सौ तिरानवे को कौन सा दिन होगा, ये ना पूछा है। आप हैं कहाँ, अगस्त, और जाना कहाँ है, अगस्त जो लगता है इकतीस दिन का लगता है, कितने दिन का लगता है, तो अगस्त में बताइए तीस सितंबर, और अक्टूबर में कितना, इक्कीस, तो यहाँ दो, यहाँ दो और यहाँ जीरो, तो कितना शेष बचा, तो रविवार में चार दिन जोड़िए, सोमवार, मंगल, बुध और बृहस्पति, कौन सा दिन आ जाएगा, गुरुवार ना, गुरुवार आपका आंसर होगा, आंसर टिक कर लीजिएगा गुरुवार। कौन सा दिन होगा, आप लोग जाइए। आठ अगस्त उन्नीस सौ पचपन को जो मंगलवार था, ये राइट आंसर मेरा आया है, गुरुवार ही होगा। तो देखिए यहां पर गुरुवार आंसर आया, इस ऑप्शन में गुरुवार नहीं है, कहीं ना कहीं आप लोग गुरुवार कर लीजिए, गुरुवार आपका आंसर होगा, गुरुवार आपका आंसर होगा, गुरुवार होगा, गुरुवार आंसर होगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर गुरुवार होगा।
6 जून उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ आठ और इकतीस जून, इकतीस सॉरी छह जून उन्नीस सौ आठ और दिया है 31 दिसंबर 2003। तो हमको पहले 6 जून निकालेंगे, 6 जून 2003 को निकालेंगे। तो 2003 को निकाल रहे हैं तो 2003 में से 1908 को घटा देते हैं, 13 तो 8 5 13, ये 9 हो गया तो ये 8 हो गया 85, 13 हो गया ना, तो 13 में से 8 जाएगा 5, ये हो गया 9, 9 तो 9 में से आपका हो गया 5 हो गया, 9 हो गया, ये 0 हो गया, कैंसिल, पंचानवे साल हो गया। बोर्ड पे देखेंगे 1908 हो गया ना यहाँ पे, तो बानवे या तीन पंचानवे साल हो गया। अब पंचानवे का लीप निकालेंगे, लीप पहले चार दूनी आठ और ये हो जाएगा तीन, तेईस ठो लीप आ गया। तो पंचानवे प्लस तेईस को जोड़ दीजिए, सात से भाग दे दीजिए, तो पाँच तीन आठ, पाँच तीन तो आठ हो गया, नौ दो ग्यारह, सात से भाग देंगे, सात एकम सात, चार आ गया ना, सात छक बयालीस तो छः आ गया, सात एकम सात, चार दिया अड़तालीस, सात छक बयालीस, छः आ गया। अब यहाँ पर जब छः आ गया ना तो एक काम करेंगे ना, तो इसमें छः दिन जोड़ देंगे, तो रविवार में छः दिन जोड़िए चाहे एक दिन घटाइए तो समान दिन आता है, शनिवार आएगा, आंसर शनिवार आएगा। अब क्या करना है आपको, तो 2003 का आया ना, 2003 का 6 जून आया, लेकिन आपको बताना है 31 दिसंबर, 31 दिसंबर 2003 को बताना है। अब देखेंगे यहां से अब यहां आएंगे, जून है 6, तो जून टोटल होता है 30 दिन का, अभी 24 बचा है। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, यानी यहाँ सात से बाद में सत्तरी के इक्कीस तीन आ जाएगा, यहाँ भी सत्तरी के इक्कीस तीन, यहाँ भी तीन, यहाँ भी दो, यहाँ तीन, यहाँ दो और यहाँ तीन आ गया। तीन तीन छः, तीन के नौ, तीन चौके बारह, बारह बारह तेरह, चौदह पंद्रह, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, उन्नीस में सात से भाग देंगे, सात दूनी चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, यानी कि आप जून में हैं, यहाँ पर जाना है तो पाँच दिन जोड़ दीजिए शनिवार में, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, आंसर जो आपका आएगा वो गुरुवार आएगा, गुरुवार। आप सबसे पहले ये निकाले शनिवार, तो शनिवार के बाद ये दोनों के बीच दिन निकाले तो उन्नीस आया, उन्नीस में सात से भाग देंगे तो पांच, शनिवार में पांच दिन जोड़ दीजिएगा तो आपका आंसर जो आएगा वो गुरुवार आंसर आएगा, आपका राइट आंसर जो जाएगा गुरुवार जाएगा।
10 जुलाई 2010 को शनिवार, तो 10 जुलाई 2014, तो 2010 के लिए लेंगे एक, 11 के लिए एक, 12 के लिए दो, 13 के लिए तीन और 14 के लिए एक। 14 तो नहीं लेंगे, ये तो साधारण है, तो काट देंगे। तो एक दो दो चार एक पाँच, पाँच दिन जोड़ दीजिए। शनिवार में पाँच दिन जोड़िए, चाहे दो दिन घटाइए, तो दो दिन घटाएंगे तो रविवार, और एक दिन घटाएंगे तो रविवार, एक दिन घटाएंगे तो रविवार के पहले कौन सा आ जाएगा, रविवार के पहले शनिवार, सॉरी शनिवार में पाँच दिन जोड़िए, तो शनिवार के बाद पाँच दिन अगर जोड़ेंगे तो पाँच दिन अगर जोड़ेंगे तो शनिवार के बाद आ जाएगा रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, यानी गुरुवार आएगा। और चाहे दो दिन घटाइएगा तो भी गुरुवार आएगा। नब्बे, ये नब्बे है और ये पंचानवे है, डेट समान है, डेट दोनों समान है, अट्ठाईस सितंबर है, यहाँ भी अट्ठाईस सितंबर है। तो देखेंगे नब्बे के बाद उन्नीस सौ नब्बे के बाद नब्बे में एक, इक्यानवे एक, बानवे दो, बानवे एक, <coughs> नहीं बानवे दो, तिरानवे एक, चौरानवे एक, क्योंकि इसको नहीं लेंगे, ये साधारण है, साधारण रहेगा तो डायरेक्ट काट दीजिएगा, एक ले लेंगे। आपको पीछे दो और दो चार, चार एक पाँच, पाँच एक छः, यानी छः दिन जोड़ दीजिए इसमें, छः दिन जोड़िए, नहीं तो एक दिन घटाइए तो भी आ जाएगा गुरुवार, आपका आंसर जो जाएगा गुरुवार। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, दस जनवरी और यहाँ दिया है पच्चीस अप्रैल, यही गड़बड़ चीज है। तो सबसे पहले दस जनवरी निकाल दीजिए, दस जनवरी, दस जनवरी दो हज़ार बारह को पहले दिन निकाल लीजिए। तो अभी दस जनवरी हम निकाल रहे हैं, इसके बाद अप्रैल निकालेंगे। तो दो हज़ार आठ है ना, तो दो हज़ार आठ, दो हज़ार आठ में ले लेंगे एक, दो हज़ार आठ में लीप पड़ गया तो दो लेंगे, क्योंकि दो हज़ार आठ एक लीप वर्ष है, दो लेंगे। दो हज़ार नौ एक लेंगे, दो हज़ार दस एक लेंगे, दो हज़ार ग्यारह एक लेंगे। ये लीप है लेकिन इसको नहीं लेंगे, लीप है नहीं लेंगे, क्यों? क्योंकि हमको 10 जनवरी तक निकालना है। अगर ये 10 जनवरी को फरवरी को पार कर जाता, 29 फरवरी को ये पार कर जाता, 29 फरवरी को जब पार कर जाता तब आप यहाँ से लेते, लेकिन ये 2012 जो है ना, हम अभी 10 जनवरी तक निकाल रहे हैं, 10 जनवरी तक निकाल रहे हैं, ना कि हम 25 अप्रैल तक निकाल रहे हैं। तो 10 जनवरी में तो आपका लीप नहीं पड़ेगा, इसीलिए इसको नहीं लेंगे, इसीलिए 2011 तक लेंगे। तो 2008 एक लीप वर्ष है, इसलिए दो ले लिए, दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक पाँच, यानी कि पाँच दिन इसमें जोड़ देंगे गुरुवार में। तो गुरुवार में पाँच दिन जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार और मंगलवार आ जाएगा। यहाँ पर मंगलवार आ गया।
लेकिन ये डेट को नहीं बताना है, आपको डेट बताना है, अप्रैल का डेट बताना है, अप्रैल का डेट बताना है। अप्रैल में जो आएगा 2012 को कौन सा दिन आएगा, तो आप बताइए जनवरी 10 हो गया तो 21 जनवरी में बचा है, फरवरी में 29 बचा है, मार्च में 31 बचा है और अप्रैल में 25 को पूछा गया है। तो यहाँ पर जीरो होगा, यहाँ पर सच्चौक अट्ठाईस एक होगा, सच्चौक अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस तीन होगा, सत्तरी के इक्कीस, इक्कीस और चार कितना होगा पच्चीस, चार और तीन सात आ गया, शेष वन आ गया। तो इसमें एक दिन जोड़ देंगे तो एक दिन जोड़ देंगे तो आपका आंसर जो आ जाएगा बुधवार आंसर आ जाएगा, आपका आंसर बुधवार आ जाएगा। नोट कीजिए, आंसर बुधवार आएगा। और ये आपका टाइप नौ समाप्त हो गया। आप इसको प्रैक्टिस करेंगे, अगला टाइप टेन और टेन इलेवन लेकर आएंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने का कोशिश कीजिए, घर पे बैठ करके आप लोग सारी तैयारी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।